आप अपने स्क्रीन पे जो तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर है बिंबिसार की, जो कि नीचे बैठे हुए हैं और सामने तो बुद्ध भगवान हैं। बिंबिसार मगध में रूल करते थे, हर्यंक डायनेस्टी था, बुद्ध के समकालीन या कंटेम्प्रेरी थे। साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि बिंबिसार के जब बेटे आते हैं बाद में उनका नाम पड़ता है अजातशत्रु। अजातशत्रु की भी बुद्ध भगवान से बातचीत होती है। अजातशत्रु भी जो थे बुद्ध भगवान के कंटेम्प्रेरी थे। तो ये दोनों बाप और बेटे जो कि हर्यंक डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, मगध में रूल करते थे, ये दोनों बुद्ध भगवान के समकालीन थे। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बुद्धिज्म पढ़ाया था। इस लेक्चर में मैं आपको हर्यंक डायनेस्टी से शुरुआत करूंगा यहाँ पे। उसके पहले मैं आपको इंडिया में कुछ पर्शियन इन्वेजन के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ मैसेडोनिया से जो अलेक्जेंडर the great आया था उसके इन्वेजन के बारे में बताऊंगा। फिर हम लोग हर्यंक डायनेस्टी, मगध डायनेस्टी, महापद्मानंदा, ये सारी चीज़ें जो हैं, सारी डिटेल्स जो है हम इस लेक्चर में करेंगे। अभी तक हमने तमिलनाडु की जो एलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री की बुक है उसमें तीन चैप्टर कर लिए थे। तीन चैप्टर करने के बाद ये हमारा फोर्थ लेक्चर है। फोर्थ लेक्चर है हमारा emergence of a state and empire. पहले जो हुए थे महाजनपद वगैरह, उससे चीज़ें जो है थोड़ी बहुत रिलेटेड हैं और थोड़ा सा उसके बाद की चीज़ें हैं, है ना। महाजनपद वाला जो काल हुआ था उससे थोड़ा सा बाद की चीज़ें हैं। यहाँ पे स्टेट इमर्ज करते हैं, एम्पायर इमर्ज करते हैं। पिछले वाले में स्टेट वगैरह का कॉन्सेप्ट आ गया था, लेकिन अभी एम्पायर का कॉन्सेप्ट आएगा। लोग एक दूसरे की ज़मीन हड़पने के लिए जो है इंपेरियलिज्म को फॉलो करेंगे। अशोक वगैरह जो है कई बाहर की जगहों में पहुँच जाएंगे और वहाँ भी कब्जा कर लेंगे। अब ये एक्सपेंशन क्यों होता है, कैसे होता है, कौन कौन से यहाँ पे राजवंश थे, कैसे कैसे फाइट करते हैं, सारी डिटेलिंग है यहाँ पे और बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो चलिए इस चैप्टर में आगे बढ़ते हैं। तो जो इस चैप्टर में पढ़ना है पहले उसका ओवरव्यू ले लेते हैं। आपको पहले मैंने पिछले लेक्चर में ये बताया था कि सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से जो है आपके महाजनपद वगैरह का पीरियड स्टार्ट हुआ था। यही जो महाजनपद का पीरियड स्टार्ट हो रहा था, हुआ था, आगे चल रहा था, तो उसी बीच में क्या होता है, सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से लेके थर्ड सेंचुरी बीसी तक क्या होता है, पूरे नॉर्थ इंडिया में इस पीरियड में खास करके बुद्धिज्म और जैनिज्म के कारण पूरा जो है पॉलिटिकल और सोशल चेंज होने लगता है। बुद्धिज्म और जैनिज्म जो है इस टाइम पे प्रोमिनेंट रिलीजन बन जाते हैं। वैदिक रिलीजन जो है थोड़ा पीछे बैकड्रॉप में चला जाता है। बुद्धिज्म और जैनिज्म के बहुत ज़्यादा फॉलोअर हो जाते हैं। पहले तो आप ये बात जान लीजिए कि पिछले लेक्चर में भी बताया था आपको श्रामणिक रिलीजन, तो विकीपीडिया के हिसाब से श्रामणिक का मतलब मेहनत करने वाला होता है। कोई बात नहीं, इनका कहना है कि संस्कृत में श्रमण का मतलब टीचर होता है। तो आप देखेंगे कि बुद्धिज्म और जैनिज्म दोनों में एक टीचर है, है ना। महावीर हुए, गौतम बुद्ध हुए, आपके आजीविका हुआ, हर जहाँ पे कोई एक टीचर है, है ना। तो श्रमण का मतलब क्या होता है संस्कृत में टीचर होता है। तो ये टीचर वाले रिलीजन थे, श्रामणिक रिलीजन। टीचर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो मेहनत कर रहा है, दूसरों के लिए जो है श्रम कर रहा है और सबको सिखा रहा है, ठीक है। ये दोनों जो रिलीजन थे आपके, जो आपका मेन स्ट्रीम जो वैदिक रिलीजन था उसके खिलाफ थे, एंटीथेटिकल थे, है ना। तो इससे क्या होता है कि जब आपके नए आइडियाज़, नए बिलीफ्स इमर्ज होने लगते हैं जैनिज्म और बुद्धिज्म से, तो आपकी सोसाइटी के ऑर्डर में भी चेंज होगा। जो सोसाइटी पहले वैदिक रिचुअल्स पे पूरा रिलेटेड थी, उस पर डिपेंडेंट थी, अब वो सोसाइटी जो है वैदिक रिचुअल्स को बहुत ज़्यादा नहीं मानेगी पीपल के, क्योंकि देखिए मेनी रिलीजियस फेथ हो जाएंगे और वही जो मेनी फेथ वाले, अलग अलग फेथ वाले लोग हैं, वो एक इमर्जिंग नई सोसाइटी बनाएंगे जिसमें वैदिक सोसाइटी जो है वैसी कोई मतलब यहाँ पे अवधारणा नहीं रहेगी। तो जब सोसाइटी चेंज होगी तो आपकी पॉलिटी भी चेंज होगी। पॉलिटी में पहले जो एक वैदिक रिलीजन वाला जो राजा ट्राइब वगैरह की बातें चल रही थी वो सब अब नहीं रहेगा। क्या होगा कि छोटे छोटे माइनर स्टेट्स पैदा होंगे। अब वो माइनर स्टेट जो आपस में मिलकर फेडरेशन बना लेंगे क्लैन की, मिलके। आपको बताया था ना लिच्छवी फेडरेशन और कई तरह के फेडरेशन थे यहाँ पे। इनफैक्ट गौतम बुद्ध भी जो आपको मैंने बताया था शाक्य क्लैन, वो भी एक फेडरेशन ही था। तो ऐसे ढेर सारे फेडरेशन बनने लगेंगे। और वो फेडरेशन कैसे बनेंगे? लड़ाई करके, झगड़ा करके, है ना, कई बार शादी करके कि आप मेरी बेटी दे दो मेरे को शादी में, तो फिर दहेज में जो है आप एक पार्टिकुलर एरिया मुझे दे देना, ऐसी चीज़ें भी होंगी। तो जब भी आपका छोटा सा एरिया है वो बड़े एरिया में तब्दील होने लगे तो हम क्या बोलेंगे? एम्पायर बनने लगा, है ना। एम्पायर मतलब बड़ा साम्राज्य बनने लगा। जब एम्पायर बनने लगा, साम्राज्य बनने लगा, तो उसके जो राजा जो रूल करते थे उनका भी यहाँ पे एक नया तरह का नाम आता है। जो वैदिक टाइम में आपको पता होगा कि मैं बोलता था राजन होता था एक ट्राइब का रूलर, है ना, जो उसका देखभाल करता था। यहाँ पे राजन वगैरह नहीं रहेंगे, जो पूरे एम्पायर बनने लगे बड़े बड़े अपने शासन करने के लिए, तो वहाँ पे जो राजा रूल करता था इस बड़े स्टेट को या एम्पायर को, उसको ऐसे नाम दिए गए, चक्रवर्ती। चक्रवर्ती ने लिखा हुआ, आप चक्रवर्ती याद रखें, चक्रवर्ती। और दूसरा जैसे एकरात, है ना, चक्रवर्ती का मतलब तो एम्परर ही होता है इंग्लिश में सीधा सीधा, और एकरात मतलब वन सुप्रीम किंग। यहाँ देख रहे हैं एक, जिसका एक का मतलब साम्राज्य हो पूरी दुनिया में, तो एकरात का मतलब वन सुप्रीम किंग। ऐसे जो चक्रवर्ती और जो एकरात नाम है ये आपके सिक्स सेंचुरी बीसी से लेकर थर्ड सेंचुरी के बीसी के आसपास में ऐसे राजाओं के नाम पड़ने लगे जिनका कि एक एम्पायर था। देखिए और एक बात कि इसी बीच में क्या होता है, जैसे ढेर सारे एम्पायर बनने लगे तो उसमें कोई पावरफुल हो जाएगा, कोई वीक हो जाएगा, जो वीक हो जाएगा उसकी ज़मीन जो है बड़े वाले के एम्पायर में चली जाएगी। तो ये चीज़ होती है आपका जो गैंजेटिक प्लेन है, खास करके आपका जो प्रेजेंट डे बिहार और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश का जो एरिया है, वहाँ पे सेंट्रलाइज्ड एम्पायर की शुरुआत होती है और वहाँ पे एक बहुत ज़्यादा सोशल इकोनॉमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज होता है इस पार्टिकुलर रीजन में, और वहीं पे आपका जो है मगध एम्पायर वगैरह बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है कि भाई यहाँ पे ही क्यों बना, कहीं और क्यों नहीं बना? पहले तो ये एरिया जो है एलुवियल सॉइल आपको पता है, रिवर्स बहती हैं तो ज़मीन उपजाऊ है, रिवर्स है, हमेशा पानी मिल रहा है पीने के लिए और खेतों के लिए, और और ट्रेड ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हो नदियों पे। फ्लैट प्लेन्स भी हैं क्योंकि यहाँ आपको पता है ईस्टर्न यूपी में और बिहार में कुछ खास पहाड़ियाँ नहीं हैं, ये जो है एलुवियल सॉइल से बना हुआ है तो फ्लैट प्लेन्स हैं, तो रहने के लिए आपको पता ही होगा प्लेन में लोग जो है लोगों की डेंसिटी ज़्यादा होती है रहने की, प्लेन में लड़ाइयाँ भी लड़ी जा सकती हैं। इसीलिए बोलते हैं वन ऑफ द रीजन्स की पानीपत में लड़ाई क्यों हुई है, नहीं क्योंकि वहाँ पे फ्लैट प्लेन है। हिल्स में क्या लड़ाई होगी, हिल्स में तो आज भी प्रॉब्लम हो रही है, हिल्स में तो इनफैक्ट इंडियन आर्मी जो है चाइना को दबा दे। फ्लैट प्लेन्स में एक लेवल प्लेइंग फील्ड होता है, यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, सीधे सीधे जो है अपना दिखाना पड़ता है ताकत। तो फ्लैट प्लेन में होने के कारण, बहुत ज़्यादा पानी होने के कारण, और ऐसी नदियाँ जिनमें बारहों महीने पानी बहे, पेरेनियल रिवर्स होने के कारण, और उपजाऊ ज़मीन क्योंकि एलुवियल सॉइल थी, इस ईस्टर्न you आपके सॉरी ईस्टर्न यूपी और बिहार के एरिया में जो साम्राज्य बने, एम्पायर बने, वो बहुत सेंट्रलाइज और बहुत पावरफुल थे। उसी में से एक जो था आपका मगध वाला था।
रिवर्स जो थी जैसे कि गंगा और उसके ट्रिब्यूटरीज वगैरह हो गई कई सारी, है ना, बिहार में जैसे सोन वगैरह है। तो इसी टाइम पे क्या होता है कि लार्ज स्टेट बनते हैं आपके इस एरिया में। रिवर्स का एक दूसरा मैंने यूज़ ये भी बताया था कि जो मेजर वाटरवेज होते हैं, आज भी आपका नेशनल वाटरवे टू है ना गंगा पे, इलाहाबाद से आपके कोलकाता तक, तो उस तरह उस टाइम पे भी उस पर नाव वगैरह चलाते थे, ट्रेड करते थे, ट्रेवल करते थे। अब ये पहले ही पिक्चर में दिखा दिया था कि बिंबिसार जो थे आपके हर्यंक डायनेस्टी के, जो कि मगध में रूल करती थी, सबसे पहले यहीं से शुरुआत होती है कहानी की। बिंबिसार मगध में रूल करते हैं हर्यंक डायनेस्टी में। ऐसे उन्होंने शुरुआत नहीं की थी, शुरुआत थोड़ी बिंबिसार वाले हर्यंक डायनेस्टी की पहले हो गई थी, लेकिन जो प्रोमिनेंट राजा जिनको हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं हर्यंक डायनेस्टी में शुरुआत में, वो बिंबिसार ही थे। वो कंटेम्प्रेरी थे बुद्धा के, ठीक है, और उन्होंने ही शुरुआत की थी एम्पायर की बिल्डिंग के लिए। इसीलिए हम लोग हर्यंक डायनेस्टी में सबसे पहले बिंबिसार को याद रखते हैं, क्योंकि एम्पायर को बनाना, पूरा राज बनाना, वो शुरुआत किया था बिंबिसार ने। लेकिन उस चीज़ को स्ट्रेंथन किसने किया? बिंबिसार क्या करते थे, शादियाँ वादियाँ कर लेते थे, लेकिन इनका बेटा जो था बड़ा लड़ाकू था। इनफैक्ट कहते हैं कि अपने बाप को ही मार के राजा बना था। अजातशत्रु ने क्या किया कि कई जगह पे हमला वगैरह किया, लिच्छवी वगैरह को बहुत परेशान किया, शादी वादी इसने भी की, जो भी की, लेकिन बहुत कुछ करके इसने क्या किया, अपने पापा की जो एम्पायर बिल्डिंग की प्रोसेस थी बिंबिसार की, उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रांग जो है अजातशत्रु ने किया। उसके बाद यहाँ पे हर्यंक डायनेस्टी के बाद महापद्म नंद वगैरह आते हैं, उनका आता है नंद डायनेस्टी, उन्होंने भी इस चीज़ को आगे बढ़ाया। नंद डायनेस्टी हालांकि ब्राह्मणों की डायनेस्टी थी, याद रखिएगा। तो यही जो एम्पायर बिल्डिंग का ग्लोरी चल रहा था, उसका पीक कब आता है? जब आपका मौर्यन एम्पायर आता है। मौर्यन एम्पायर को जो इस्टेब्लिश किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की मदद से, और लेकिन उसमें आप अगर तीन को इंपॉर्टेंट को सुने तो मौर्य एम्पायर को चंद्रगुप्त मौर्य उन्होंने इस्टेब्लिश किया था, फिर बिंदुसार हुए और अशोक हुए। अशोक जो हैं ये बहुत ज़्यादा फेमस हैं क्योंकि इनका जो एम्पायर बना वो बहुत बड़े एरिया तक चला गया, आपके अफगानिस्तान के एरिया तक चला गया। लेकिन जैसे ही अशोक की मृत्यु होती है उसके बाद कई रीजन से मौर्यन एम्पायर का है डिक्लाइन होने लगता है। इन सारी चीज़ों को जो है हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ये पूरा ओवरव्यू था। अब इस बात पे आइए कि सोर्सेज क्या हैं। जब आप ये हिस्ट्री पढ़ रहे हैं आपके 600 बीसी से लेकर 300 बीसी के अराउंड, तो इसके सोर्सेज क्या हैं? देखिए आज जो है आपको चंद्रगुप्त का नाम पता है, उसके देखिए दो सक्सेसर जो कि मतलब आपके एक तो बिंदुसार हो गए, एक अशोक हो गए। आपको इनके बारे में मौर्यन पीरियड वाले के बारे में पता है, ठीक है। लेकिन ये पता है कि कौन किसका सक्सेसर था, कौन राजा था, लेकिन उनका पूरा लाइफ कैसा था, उनका जन्म कब हुआ था, मृत्यु कब हुई थी, इसमें बहुत जगह डिबेट होता है। आप इनफैक्ट जब आप गूगल करेंगे तो आपको जो है इनको जन्म का मरण का बहुत डिबेट होगा, ये क्षत्रिय थे कि नहीं थे इस पर बहुत डिबेट होगा, कोई बोलेंगे कि ये दलित थे, तरह तरह की बातें होंगी। ये सारी जो रिकंस्ट्रक्शन है इनके लाइफ की, ये काफ़ी डिफिकल्ट था हिस्टोरियन के लिए, है ना। प्रॉब्लम क्या है कि उस टाइम का कोई आपको कॉम्प्रिहेंसिव एकदम मतलब पूरा कॉम्प्रिहेंसिव जिसमें पूरी डिटेल मिले, इनकी बायोग्राफी मिले, उस समय का कंटेम्प्रेरी कोई अकाउंट या लिटरेरी वर्क जो है मौर्यन एम्पायर्स पे मिलता नहीं है।
लेकिन हाँ ये है कि पूरा कॉम्प्रिहेंसिव तो नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत जो स्कैटर्ड इन्फॉर्मेशन मिलती है उससे हम जोड़ के हिस्ट्री बनाते हैं, तो वो कहाँ मिलती है? देखिए इसी टाइम पे कई बुद्धिस्ट टेक्स्ट लिखे गए थे, तो उसमें है, आपको पहले भी बताया ना कि जैसे हर्यंक डायनेस्टी के कई लोग जो हैं वो बुद्धा के कंटेम्प्रेरी थे, महावीर के कंटेम्प्रेरी थे, फिर बाद में अशोक जो है बुद्धिस्ट काउंसिल वगैरह भी कराएंगे, तो जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट होगा उसमें इन राजाओं का मेंशन होगा, थोड़ा सा उससे पता चलेगा। फिर जैन टेक्स्ट है उसमें भी मेंशन है, उससे पता चलेगा। ये तो बुद्धिस्ट और जैन हो गए जो कि हेटेरोडॉक्स रिलीजन थे, उनके ग्रंथ में है। आपके वेदों वगैरह में तो नहीं मिलेगा क्योंकि वेद तो बहुत पुराने थे, लेकिन आपके जो हिंदुइज्म में ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए थे वो काफ़ी बाद में लिखे गए थे, जो पुराण लिखे गए थे वो काफ़ी बाद में लिखे गए थे, तो आपको ब्राह्मणाज में, पुराणाज में इनका जो है थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। ये तो इंडियन लिटरेरी सोर्सेज हुए, राइट। इसके अलावा आप श्रीलंका का जो आपको मैंने आपको दीप वंशा और महावंशा बताया था, एक तो बताया था दीपक की किताब मतलब द्वीप की किताब, तो उसको बोलते हैं दीप वंशा, और दूसरा होता है महावंशा। ये दोनों श्रीलंकन बुक्स हैं। ये जो है दी या महावंशा जो है, महावंशा एक हिस्टोरिकल क्रॉनिकल है, श्रीलंका में है, बुद्धिज्म से रिलेटेड है, ये पाली में ही लिखा गया था। इस महावंशा में आपको कई बार मौर्यन डायनेस्टी वगैरह के बारे में पता चल जाएगा। इनफैक्ट यहीं पे कन्फ्लिक्ट हो जाता है, महावंशा दीपवंशा में कुछ और है और जो यहाँ के आपके सुत्त पिटक विनय पिटक हैं या अभिधम्म पिटक है उसमें कहीं और लिखा हुआ है। तो आप जब आप बुद्धिज्म पिछले लेक्चर में, हाँ एक चीज़ और, पिछले लेक्चर में मैं विकीपीडिया से पढ़ा रहा था तो उसमें जो बुद्ध का जन्म मरण का ब्यौरा था वो थोड़ा इधर उधर था, तो राम जी ने कमेंट किया, राम नाम है उनका, तो राम जी ने कमेंट किया, हमारे मित्र ही हैं, उन्होंने बताया कि ये जो है ncert से अलग है। सही बात है, विकीपीडिया में अलग इन्फॉर्मेशन थी, इनफैक्ट यूनेस्को और ncert में भी अलग अलग इन्फॉर्मेशन है, लेकिन चूंकि आपका तो एग्जाम है, आपको कहानी नहीं सुननी, तो आप जो है ncert को फॉलो करिए। मैं इसी लेक्चर में बता दे रहा हूँ कि बुद्ध भगवान का पिछला वाला आप क्या क्या करेक्शन कर लेंगे, वो सारे जो है नोट कर लीजिए अपडेट्स, क्योंकि यूपीएससी में तो नहीं आएगा लेकिन स्टेट पीएससी में कभी कभी पूछ देते हैं। ये करेक्शन आप कर लीजिए, मैंने वहाँ पे डेट कमेंट किया राम जी के कमेंट के नीचे कि आपको जो अगर ncert की माननी है तो उसके हिसाब से गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ तो 563 बीसी में हुआ था, ठीक है। उसके 80 ईयर्स बाद उनके डेथ हो जाती है तो वो होती है 483 बीसी में। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुआ था उनके डेथ के जस्ट बाद हुआ था तो वो 483 बीसी में ही होगा। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुआ था वो फर्स्ट वाले बुद्धिस्ट काउंसिल के 100 ईयर्स बाद हुआ था तो वो 383 बीसी में हुआ था। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल अशोक ने करवाया था 250 बीसी में, और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो है 72 एडी में कनिष्क ने कराया था कुंडलवन में। ये चारों जो डेट्स हैं आप अपना सुधार लीजिए, आप भी नोट डाउन कर लीजिए इसको, आपको यही मानना है क्योंकि ncert की बातें हैं। तो वही बता रहा था कि इतना ज़्यादा डिबेट है अलग अलग ग्रंथों के हिसाब से, आपको ncert वाला लेके चलना है। तो ये सारी जो स्कैटर्ड इन्फॉर्मेशन है इससे उनकी हिस्ट्री की कोराबोरेशन की जाती है। कोराबोरेशन के लिए हम और भी क्या करते हैं, ग्रीक हिस्टोरियंस की बातें सुनते हैं। अब आपके मन में क्वेश्चन उठना चाहिए कि ग्रीक हिस्टोरियन कहाँ से आ गए।
ग्रीक हिस्टोरियन इसलिए आए कि जब मैसेडोनिया से, मतलब मैसेडोनिया ग्रीस में हुआ ना, ग्रीस के मैसेडोनिया से जब अलेक्जेंडर द ग्रेट अपना कैंपेन करता है और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में आता है लड़ाई लड़ने के लिए, कब्जा करने के लिए, हालांकि पूरा अंदर नहीं आ पाता, वो लौट जाता है, उसकी सेना जो आगे बढ़ने से मना कर देती है। एनीवे जब वो आता है तो अपने साथ वो कई हिस्टोरियन लेके आता है। अब वो नई लैंड को देखते हैं, लोगों से बात करते हैं, पोरस वगैरह से इनकी लड़ाई होती है अशोक की, तो कई लोगों से मिलते हैं, आम्बी से मिलते हैं, आम्बी जो है तक्षशिला का राजा था, तो इन लोगों से मिलते हैं तो कई आदान प्रदान होता है कल्चरल इन्फॉर्मेशन का। तो ग्रीक हिस्टोरियन जो है इंडिया की हिस्ट्री लिखते हैं। जब वो इंडिया की हिस्ट्री लिखेंगे तो हम क्या करेंगे, हमें जो मिला है ये ये महावंश में, ब्राह्मण में और बुद्धिस्ट जैन टेक्स्ट में, फिर जो है आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है, एपिग्राफिक एविडेंस है, सब कुछ कोराबरेट करते हैं हम ग्रीक हिस्टोरियन के साथ और ये पता करते हैं कि हाँ भाई रियलिटी क्या थी। समझ गए इस बात को। अलेक्जेंडर का जो कैंपेन है इंडिया में वो आगे इसी चैप्टर में आ जाएगा। इनफैक्ट वहीं पे मैं इस चैप्टर को जो ये लेक्चर है वहाँ पे एंड भी करूँगा। ये तो हो गया लिटरेरी सोर्सेज का। उसके अलावा और क्या सोर्सेज हैं? आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं और एपिग्राफिक सोर्सेज हैं, है ना। इससे भी इंफॉर्मेशन मिलती है हिस्टोरियन को समझने के लिए आपके पास्ट के हिस्ट्री की। सबसे पहले अगर हम आर्कियोलॉजी के देखें तो देखो आर्कियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप एक्सकवेशन करते हो तो आपको वहाँ पे मतलब किताबों में तो बनी बनावटी बातें भी लिख सकती हैं कि मैं ऐसे हूँ, मैं वैसे हूँ, चक्रवर्ती हूँ, लेकिन एक्सकवेशन करते हो तो घर के पर्दे खुलते हैं और पता चल जाता है। आपको पता चल जाता है कि आपका अर्बन मॉर्फोलॉजी कैसा था, नाले बने थे तो खुले थे कि ढके हुए थे, जैसे इंडस वैली के थे बड़े ढके हुए अच्छे से थे। सिटी का लेआउट कैसा था आपका, मतलब लकड़ी के घर थे तो ख़त्म हो जाएंगे, पक्की ईंटों के घर थे तो दिख जाएंगे कि आपके कच्ची ईंटों के घर थे कि पक्की ईंटों के थे। वैटल डॉब का घर था, वैटल डॉब का, या एक्चुअली आपका स्टोन का घर था। ये सारी चीज़ें जो हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग सब कुछ पता चल जाएगा। साथ ही साथ वहाँ का जो मटेरियल कल्चर है वो भी पता चलेगा, जैसे कौन टाइप की पॉटरी यूज़ करते थे, इसी हिसाब से तो पॉटरी के नाम से कल्चर भी बना देते हैं ना। कौन से टूल्स यूज़ करते थे, स्टोन के थे कि सिल्वर के थे कि गोल्ड के थे कि आयरन के थे, कैसी टेक्नोलॉजी थी, है ना, पॉटरी कैसे करते थे, हाथ से करते थे कि पॉटर का जो चक्रा होता उस पर करते थे। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से मिलती है। Archaeological finds in the Gangetic region give a solid proof about the nature of the urban centres established in region in course of time. धीरे धीरे जब आपका महाजनपद वगैरह आता है, जब लेटर वैदिक पीरियड एंड होता है, तो फिर से सिटी बनने लगते हैं, अर्बन सेंटर बनने लगते हैं, और इसके प्रूफ आपके गैंजेटिक प्लेन में, बिहार में और ईस्टर्न यूपी में बहुत ज़्यादा मिलते हैं। दूसरा मैंने आपको बताया था आर्कियोलॉजी के अलावा एपिग्राफिकल एविडेंस। पहले तो आपको ये टर्म ही जाना चाहिए कि एपिग्राफी क्या होती है ना। इस पर कई बार स्टेट पीएससी में क्वेश्चन पूछा गया, प्रोबेबली यूपीएससी में पूछा गया कि एपिग्राफी क्या होती है। तो छोटा सा डेफिनेशन है, देख लीजिए। नॉर्मल डेफिनेशन देखिए विकीपीडिया से ईजी है। अब ये कोई स्क्रिप्ट लिखी है स्टोन वगैरह पे देख रहे हैं, अब इसी की स्टडी को करने को एपिग्राफी बोलते हैं। एपिग्राफी क्या है? ग्रीक वर्ड से निकला हुआ है ना। इंस्क्रिप्शन जो होते हैं, इंस्क्रिप्शन जो भी होते हैं जहाँ पे कोई चीज़ें लिखी होती हैं किसी स्क्रिप्ट में, उसकी स्टडी को, इंस्क्रिप्शन के स्टडी को हम लोग एपिग्राफी बोलते हैं। तो कल को आप ये मत बोलना कि मैं जो है तमिलनाडु की बुक पढ़ रहा हूँ या vision I S P T three sixty five बोल रहा हूँ तो मैं एपिग्राफी कर रहा हूँ, वो आपका कोई इंस्क्रिप्शन नहीं है ना, नॉर्मल टेक्स्ट है। तो इंस्क्रिप्शन की स्टडी को, जो एंशिएंट इंस्क्रिप्शन वगैरह हैं पत्थरों पर या फिर ताम्रपत्र वगैरह पे, कॉपर प्लेट पे आई I mean mean, या ताड़ के पत्ते पे भी कभी कभी लिखते थे। तो इन सारी की स्टडी को हम लोग क्या बोलते हैं? स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन बोलते हैं, है ना, और एपिग्राफ्स एज राइटिंग। ओके, ठीक है, दैट्स इट, इतना ही जानना होता है। लेकिन जो आपके एपिग्राफिकल एविडेंस है वो काफ़ी स्कैंटी है। स्कैंटी मतलब एक जगह मिला, फिर उसका टुकड़ा कहीं और मिला, पूरा कंप्लीट कोई कॉम्प्रिहेंसिव एपिग्राफ नहीं है। सबसे अगर कुछ खास कॉम्प्रिहेंसिव है और मोस्ट वाइडली नोन है तो वो अशोका के, अशोक के एडिक्ट्स हैं, जो कि पूरे कंट्री में अफगानिस्तान से लेके थोड़ा बहुत साउथ इंडिया, आपके वेस्टर्न इंडिया, ईस्टर्न इंडिया, हर जगह डिस्कवर किया गया है। तो बोल रहे हैं कि अशोका के एडिक्ट्स में बहुत इंफॉर्मेशन मिलती है, जिससे कि हम मौर्यन पीरियड का रिकंस्ट्रक्शन कर सकते हैं लार्जली। और इनफैक्ट यहीं से सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आती है। और सबसे अच्छी आपकी इन्फॉर्मेशन कब आई थी? जब आपके ब्रिटिश के टाइम पे जेम्स प्रिंसेप थे, आर्कियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने 1837 में, देखिए इंडस वैली का स्क्रिप्ट आज तक नहीं पढ़ा जा सका है, लेकिन जेम्स प्रिंसेप ने एक काम किया था 1837 में, उन्होंने सांची में जो स्तूप है वहाँ पे जो इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ ब्राह्मी स्क्रिप्ट में, उसको उन्होंने डिसाइफर कर लिया था। याद रखिएगा यूपीएससी में आ चुका है। जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में सांची के स्तूप वगैरह में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में जो इंस्क्रिप्शन लिखे हुए थे, जो एपिग्राफ लिखा हुआ था, उसको उन्होंने रिकंस्ट्रक्ट कर लिया था, उसको उन्होंने डिसाइफर कर लिया था। तो अब यहाँ पे मैंने बोला कि अशोका के एडिक्ट्स मिले हैं बहुत ज़्यादा। अब यहाँ लोगों को बहुत कन्फ्यूजन होता है कि ये स्टोन पिलर क्या होते हैं, एडिक्ट क्या होता है भाई, एडिक्ट क्या होता है। इसका भी छोटा सा डेफिनेशन है, आ, मतलब समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए। एडिक्ट्स ऑफ अशोका क्या होते हैं? एडिक्ट्स ऑफ अशोका जो है उसमें टोटल थर्टी इंस्क्रिप्शन के यहाँ पे कलेक्शन है, collection of more than thirty inscription. ये कहाँ इंस्क्रिप्शन लिखे जा सकते हैं, यहीं पे कंफ्यूज मत होइएगा। एडिक्ट्स ऑफ अशोका जो है बस उसके पिलर पे नहीं है, कई जगह स्टोन के बड़े बाउल्डर हैं, मतलब बड़ा सा जो है पत्थर का टुकड़ा है, उस पर उसने लिखवा दिया है कुछ। कई बार गुफाओं जो होती हैं, जो केव होते हैं, उनके वॉल पे लिखवा दिया है। तो कहीं ना कहीं पत्थरों पे, गुफाओं पे या मेनली जो पिलर पे उसने जो अपने इंस्क्रिप्शन लिखवाए हैं, जो मैसेजेस लिखवाए हैं, तो ऐसे टोटल मैसेजेस जो है नंबर में, मैं वहाँ पे एक एक वर्ड की बात नहीं कर रहा, टोटल जो ऐसे मैसेजेस बने ऑलमोस्ट थर्टी मैसेजेस हैं, यही जो हैं अशोका के एडिक्ट्स कहलाते हैं। ये देखिए 268 बीसी से अशोक रहे थे 232 बीसी तक, इसी बीच में ये जो है एडिक्ट्स लिखवाए गए थे। तो मटेरियल क्या था इसका? रॉक्स थे, पिलर्स थे, स्टोन के स्लैब्स थे। आपको नेपाल, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान हर जगह मिल जाएंगे ये। यहाँ एक बात आप ध्यान रखिएगा कि आपके ट्वेंटियथ सेंचुरी तक आपको हड़प्पा का पता ही नहीं था। तो जब जेम्स प्रिंसेप ने ये 1837 में इसको रीड किया तो ये माना जा रहा था कि ये जो मौर्यन डायनेस्टी है ये जो है सबसे पुरानी डायनेस्टी है। माना जाता था कि these were the oldest historical artefact. Historical artefact यहीं पे इंडिया का लिमिट हो गया कि भाई ये जो मिल रहा है आपको 2500 साल पहले का, यही ओल्डेस्ट आर्टिफैक्ट है, इसके पहले का कुछ मिला ही नहीं था। लेकिन नाइनटीन्थ सेंचुरी में आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन जब हुए, नाइनटीन सेंचुरी में British archaeological survey of India जो यहाँ पे था ब्रिटिश लोगों के अंदर, तो उन्होंने इंडस वैली सिविलाइजेशन को डिस्कवर कर लिया, हड़प्पा को, मोहनजोदाड़ो को, है ना। कब किया? ट्वेंटियथ सेंचुरी में। तो नाइनटी सॉरी नाइनटीन सेंचुरी तक तो यही माना जा रहा था कि अशोका का एडिक्ट ही सबसे पुराना है, लेकिन जैसे ही हड़प्पन सिविलाइजेशन डिस्कवर होता तो पता चलता है कि हमारी हिस्ट्री तो और चार हज़ार साल टोटल पुरानी है।
बाद में आपको नर्मदा वैली में भी बहुत कुछ मिलता है, है ना, तो वो और पुरानी हो जाती है। ऑल द एडिक्ट्स बिगैन, वो हालांकि पेंटिंग है, एडिक्ट नहीं है। All the edicts began with a reference to a great king. सारे के सारे जितने भी एडिक्ट वहाँ पे मैंने आपको तस्वीर दिखाई थी, ये सारे जो एडिक्ट हैं शुरुआत होंगे राजा के नाम से, और राजा का नाम डायरेक्टली नहीं लेंगे। जैसे आप जो है अपने बॉयफ्रेंड का या अपने पति का नाम डायरेक्टली नहीं लेते हो, तो उसी तरह ये लोग भी राजा का नाम, ऐसे ही मजाक है, उसी तरह ये लोग जो है अपने राजा का नाम डायरेक्टली पहले नहीं लेंगे, ये अपना बड़ा बड़ा नाम ही देगा। मतलब पहले क्या, जैसे अशोक के कहीं भी मिलते थे इंस्क्रिप्शन, तो अशोक नाम नहीं रहता था, एक जगह मिल गया तो वहाँ से उन्होंने डिसाइफर कर लिया कि उसी की बात हो रही, पहले तो पता भी नहीं चल रहा था किसके बारे में बोल रहे हैं। ऐसी शुरुआत होगी। देवनम पिया, देवनम पिया मतलब देवताओं का प्रिय, ये ठीक है, बिलव्ड ऑफ गॉड्स। पियदासी, पियदासी मतलब कि यहाँ पे ये नहीं बोल रहा हूँ कि किसी की दासी है, दासी इस पर दर्शन है ना, दर्शन मतलब देखना, और पिया मतलब बढ़िया, पिया पिया ओ पिया पिया, दसी दसी मतलब देखने की बात हो रही है, जिसके जो लुक्स हैं बड़े प्यारे हैं। तो अशोका मतलब अपनी शुरुआत ही कराता था कि मैं देवताओं का प्रिय हूँ और मैं देखने में सुंदर हूँ, तो देवनम पिया हूँ, पिया दासी हूँ, ऐसी शुरुआत करता था। और ये ज्योग्राफिकल स्प्रेड है ऐसे एडिक्ट्स का, काफ़ी जगह बिखरा हुआ है। तो नाम तो नहीं पता चला, पिया दासी बोल दिया, देवनम पिया, देवनम पिया बोल दिया, लेकिन अगर बहुत जगह इनके एडिक्ट मिल रहे हैं तो ये तो पता चल गया कि ऐसा कोई किंग था जो कि बहुत वास्ट एम्पायर था, बड़े एरिया में रूल करता था। तभी तो एम्पायर बिल्डिंग की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे कि अशोकन टाइम पे। तो क्वेश्चन उठने लगे कि कौन था किंग, है ना। तो आप जब आप पुराण को पढ़ोगे और बुद्धिस्ट टेक्स्ट को पढ़ोगे तो वहाँ पे बोलते हैं कि एक तो चक्रवर्ती सम्राट था जिसका नाम अशोक था। तो वहाँ पे पता चलता है कि अच्छा पुराण वेद में ये बोल रहे हैं, सॉरी पुराण और बुद्धिस्ट टेक्स्ट में ये बोल रहे हैं कि एक जो राजा था वो बड़ा एम्पायर बिल्डर था, वो चक्रवर्ती था, उसका नाम अशोक था। अब एडिक्ट में आपको पियदासी, देवनम पिया मिल रहे हैं, लेकिन मज़ेदार बात क्या होती है कि ये तो पहले ये देखिए कि डिसीजिव आइडेंटिफिकेशन ऑफ देवनम पियादासी और ये पियादासी और देवनम फाइनली कैसे पता चलता है 1915 में। क्या होता है कि एक जो है एक्स्ट्रा एडिक्ट डिसाइफर होता है, उसमें अशोक लिखा हुआ था कि अशोक को देवनम पिया अशोक लिखा हुआ था, है ना। वहीं से जो है मौर्यन हिस्ट्री की रिकंस्ट्रक्शन जो है पॉसिबल हुई। पता चला कि यही जो देवनम पिया था अशोक ही था, इसी के सारे एडिक्ट्स हैं। अब एडिक्ट पे उसके धम्मा वगैरह के मैसेज लिखे हुए थे तो बहुत कुछ पता चल गया, डिसाइफर भी हो गया जेम्स प्रिंसेप की मदद से। अभी ये जो अभी तक मैंने सोर्सेज बताई वो तो कहीं ना कहीं ईस्टर्न इंडिया की थी, है ना, लोकली अवेलेबल थी, चाहे वो अशोक के एडिक्ट्स हों या किताबें लिखी हुई हों, कैसे भी चीज़ें हों। हाँ, हालांकि अशोक के एडिक्ट्स तो देखिए नॉर्थ वेस्ट पूरे पाकिस्तान तक, अफगानिस्तान तक थे, लेकिन वो उसके किंगडम की बात थी। अब थोड़ा दूर चलते हैं, चलते हैं हम जूनागढ़। जूनागढ़ गुजरात में है, गिरनार की पहाड़ियाँ हैं पास में, पहाड़ियाँ हैं तो पत्थर होंगे, पत्थर होगा तो वहाँ पे कार्विंग की जाएगी, लिखा जाएगा, एपिग्राफ लिखे जाएंगे। तो आपको रॉक के एक इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जूनागढ़ में, गिरनार पहाड़ियों के पास में, गुजरात में। वहाँ पे ये जो इंस्क्रिप्शन है, पहले तो ये जान लीजिए कि ये इंस्क्रिप्शन उस काल का नहीं है, ये इंस्क्रिप्शन है ऑलमोस्ट 150 सी का या एडी का, है ना। और वहाँ उसने किसने लिखवाया था, एक लोकल रूलर था, लिखवाया तो नहीं बोलूँ, लिखवाया तो नहीं बोलूँ, उस टाइम पे जो लोकल रूलर था रुद्रदमन था, है ना।
लिखवाया किसने था वो देखेंगे। रुद्र दमन था उस टाइम पे लोकल रूलर। 150 एडी के अराउंड यहाँ पे एक इंस्क्रिप्शन लिखी गई जूनागढ़ गुजरात में, गिरनार पहाड़ियों पे, पत्थर पे। वो जो इंस्क्रिप्शन है वहाँ पे रेफरेंस है पुष्यगुप्त का। आप कंफ्यूज हो कि इसको गुप्त पीरियड का मत मान लीजिए, तब तक तो गुप्त पीरियड की बात नहीं होगी ना, गुप्त पीरियड तो थोड़ा बाद में। ये जो पुष्यगुप्त था, आपके जो एम्पायर थे चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्यन डायनेस्टी की शुरुआत करने वाले, उनका प्रोविंशियल गवर्नर था। समझ गए? गवर्नर को क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? प्रोविंशियल गवर्नर को राष्ट्रीय, राष्ट्रीय मतलब नेशनलिस्ट नहीं है यहाँ पे, प्रोविंशियल गवर्नर को राष्ट्रीय बोला जा रहा है। वो जो राष्ट्रीय था पुष्यगुप्त था, किसका था, किसका गवर्नर था? चंद्रगुप्त का गवर्नर था। अब अगर चंद्रगुप्त का प्रोविंशियल गवर्नर गुजरात में जूनागढ़ में है, तो ये बताइए कि जूनागढ़ में एक प्रोविंस किसका बन गया? चंद्रगुप्त मौर्य का बन गया। तो सोचिए कि इनका एक्सटेंट कहाँ था, है ना। एक्सटेंट जो था कहाँ कहाँ तक था? गुजरात तक था। गुजरात भी उनका प्रोविंस था और उसको रूल कर रहा था पुष्यगुप्त, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य का राष्ट्रीय था, मतलब कि प्रोविंशियल गवर्नर था। 150 एडी में लिखा गया था ये। उस टाइम पे वहाँ पे गुजरात में जो रूलर थे ऐसे, वो रुद्र दमन थे, लोकल रूलर थे वो, लेकिन जो सोवरेंटी थी अपने चंद्रगुप्त मौर्य की थी, मौर्यन डायनेस्टी की थी। अब थोड़ा जो है इस इंस्क्रिप्शन को हम लोग देख लेते हैं। ये आप मैप देख रहे हैं गुजरात का, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है गिरनार की पहाड़ियाँ हैं, वहीं पे रुद्रदमन इंस्क्रिप्शन रॉक जो है वो पाए जाते हैं। ये जो एरिया है आपका गुजरात का का, काठियावाड़ जो है एरिया वहाँ पे पड़ेगा, जूनागढ़। खैर ये जो आपके इंस्क्रिप्शन है ये किस लैंग्वेज में लिखे गए हैं? संस्कृत के प्रोज हैं ये, ठीक है, संस्कृत के प्रोज हैं। और ये जो है इसके मतलब इंस्क्राइब्ड ऑन ए रॉक किसने लिखवाया था? देखिए हाँ, यही कंफ्यूजन था, मुझे भी क्लियर हो गया। रुद्रदमन वन ने लिखवाया था, रुद्रदमन वन ने लिखवाया था, और वहीं पे रेफरेंस है आपके मौर्यन डायनेस्टी का। रुद्रदमन वन जो था इंडियन सतरापी रूलर था, उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। गिरनार हिल्स, जूनागढ़, ये सब जान लीजिए। इसकी डेटिंग की गई तो 150 एडी की पाई गई है। Junagadh rock inscription of Ashoka भी वहाँ पे, Junagadh rock inscription of Ashoka, वो देखिए यहाँ पे 14 of the major rock edicts of Ashoka जो हैं वहाँ पे हैं, यहाँ पे आपके जूनागढ़ के रॉक इंस्क्रिप्शन में। उसके अलावा रुद्रदमन वन का और स्कंद गुप्त का, ये सारे जो आपके रॉक इंस्क्रिप्शन में पाए जाते हैं। आपको यहाँ पे मैंने बुक में जो पढ़ाया था वो पुष्यगुप्त के बारे में रेफरेंस था, वो रुद्रदमन वन वाला था। अब मैं इसी लेक्चर में आपको जो है गुजरात की मैपिंग करवाऊंगा। <laughs> सॉरी, ठीक है, मैं कभी भी हिस्ट्री पढ़ाता हूँ या ज्योग्राफी पढ़ाता हूँ, कुछ भी पढ़ाता हूँ, तो अगर मैप आएगा तो मैं आपको कराऊंगा, क्योंकि जब तक आप मैप नहीं समझोगे आपको जो है डिफरेंट जगहों की लोकेशन नहीं समझ में आएगी, और फिर जो है हिस्ट्री आप जो है उसको फोटोग्राफिकली जो है अपने दिमाग में सेट नहीं कर पाओगे। ये गुजरात का मैप है। जब मैंने आपको इंडिया पाकिस्तान का रिलेशन बताया था तो यहाँ बताया था कि यहाँ से लेके जो मार्शी लैंड है ऐसे चलेंगे आप, ऐसे करके यहाँ तक पाकिस्तान का बॉर्डर है गुजरात के साथ, उसके बाद जो है राजस्थान का बॉर्डर शुरू हो जाता है, ठीक है।
यहीं पे सर क्रीक वाला एरिया लोकेटेड है, जो कि दोनों का डिस्प्यूट है। यहाँ से ऐसा आपको जो लोकेशन है ये तो आपका पाकिस्तान का हो गया, यहाँ से गुजरात की बॉर्डर टच करती है। गुजरात का जो एरिया पाकिस्तान के बॉर्डर से टच करता है और जो गुजरात का एरिया जो कि एक तरह का डेजर्ट है, जो गुजरात का एरिया जहाँ पे आपके नमक के वाइट सैंड पाए जाते हैं, और जो गुजरात का एरिया जहाँ पे राजस्थान की रिवर एक आती है, उसका नाम क्या है आप बताइए? लूनी रिवर। याद रखिएगा लूनी रिवर जो है राजस्थान से आती है लेकिन समुद्र में नहीं जाती, इस नमक के प्लेन में कहीं ना कहीं खो जाती है। यही गुजरात का एरिया जो है आपका कुछ ऐसा दिखता है। एक मेजर इसको टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी बना दिया देखिए, और कुछ नहीं हुआ तो अमिताभ बच्चन प्रचार करने आ जाते हैं कि भाई चलो डेजर्ट ही है, नमक के फील्ड ही हैं, तो ये देखिए कैसा दिखता है ना। इस एरिया की खासियत है, यहाँ से यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा है, वो क्वेश्चन था इनके बारे में। मैंने आपको वो दिखाया, कच्छ एरिया दिखाया, फिर से मैं आप दिखा दूँ। मैंने आपको बताया कि ये जो गुजरात का एरिया है जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर बनाता है, जहाँ पे सॉल्ट के सॉल्टी लैंड मार्शी लैंड है, ये पूरा जो एरिया आप देख रहे हो इसको बोलते हैं रन ऑफ कच्छ। ये जो छोटा वाला यहाँ पे देख रहे हो ये जो है स्मॉलर रन ऑफ कच्छ है, और ये जो बड़ा वाला आप देख रहे हो यहाँ पे वो क्या है, ग्रेटर रन ऑफ कच्छ है। तो इस चीज़ को तो आप समझ गए हैं ना। इस रन ऑफ कच्छ की देखिए कई चीज़ें जो हैं वो कल्चरल वगैरह में है, Artandculture वगैरह में भी हैं कि वहाँ का लोक संगीत वगैरह क्या, वो तो अलग बात है कौन सी भाषा बोलते हैं। यहाँ से यूपीएससी ने 2016 में क्वेश्चन पूछा खड़ाई कैमल के बारे में। देखिए खड़ाई कैमल एक जो है कैमल का ही यूनिक ब्रीड है, ब्रीड है सॉरी, और ये कच्छ में पाया जाता है ना, कच्छ में पाया जाता है। राजस्थान में भी कैमल होते हैं, आपके जो सॉल्ट मार्शेज हैं वहाँ पे, चूँकि मैंने आपको बताया था सर क्रीक वगैरह मार्शी एरिया है, तो समुद्र के पास आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे समुद्र के पास यहाँ पे खुल रहा है ना ये रास्ता, है ना, तो जो आपका समुद्र का एरिया वगैरह है, ये जो आप देख रहे हैं खराई कैमल, इनकी एक खासियत है कि ये खाने की तलाश में, ये जो चूँकि मार्शी एरिया है तो मैनग्रोव प्लांट होंगे, क्योंकि समुद्र और जो है आपका नॉर्मल पानी जो है पास का आसपास का जो मिल रहा है, तो मार्शी एरिया जो है यहाँ पे देखिए आपके मैनग्रोव्स के प्लांट्स दिख रहे हैं। ये क्या करते हैं कैमल की थोड़ा बहुत तैर के, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस नहीं तैर करेंगे, है ना, स्विमिंग करेंगे लेकिन थोड़ा बहुत तैर के यहाँ जाके ये पत्तियाँ वत्तियाँ खाते हैं, इस पर डिपेंडेंट रहते हैं। मैनग्रोव्स पे देखिए फीड करते हैं ये लोग, इनकी एक खासियत है। लेकिन आजकल जो वहाँ पे सॉल्ट मेकिंग इंडस्ट्री है, मैंने आपको सॉल्ट के फील्ड भी दिखाया, तो धीरे धीरे इनका जो है हैबिटेट जो है काफ़ी थ्रेटन हो रहा है। इनकी फूड सप्लाई जो है, चूँकि ये आपके जो मैनग्रोव से साफ़ किए जा रहे हैं तो फूड सप्लाई जो है इनकी कम हो रही है। खड़ाई कैमल की ये खासियत है, खराई कैमल की देखिए चूँकि खारा पानी है ना, खारा पानी है, इसीलिए इसको खराई कैमल बोल रहे हैं ना। खराई कैमल की ये खासियत है कि वो देखिए ड्राई लैंड पे और सी दोनों में सर्वाइव कर सकते हैं आसपास के एरिया में। ये वाटर में, सी वाटर में स्विम करते हैं और सलाइन प्लांट्स खाते हैं, मैनग्रोव वगैरह के प्लांट खाते हैं। और Kharai was recognise as a separate breed in 2015 by Indian Council of Agricultural Research जो है आईसीएआर ने, उसने बोला कि खड़ाई कैमल जो है एक सेपरेट ब्रीड है। ये बात 2015 में ही हुई थी, तो 2016 में यूपीएससी ने इस पर क्वेश्चन पूछ दिया। अब आपको ये भी जानना है कि कौन सी जो लोग हैं, किस तरह के लोग हैं, सभ्यता के लोग हैं जो इस खड़ाई कैमल वगैरह को पालते हैं। मलधारी, मलधारी लोग जो हैं ये खड़ाई कैमल के जो है पालते पोसते हैं उसको।
डिस्ट्रक्शन इतना हो गया मैनग्रोव्स का कि गुजरात में अब बेयरली थ्री थाउजेंड ऐसे यूनिक कैमल बचे हुए हैं, बाकी सारे खत्म हो चुके हैं या फिर कंट्री छोड़ के निकल गए बाहर में। सॉरी कंट्री में मतलब इतने ही बचे हैं, थ्री थाउजेंड बचे हैं ना। हो क्या रहा है कि साल्ट की इंडस्ट्री के लिए क्या करें, बांध बना रहे हैं और मतलब नमक को जो कि आगे एरिया बढ़ाना है तो आपका जो मैनग्रोव वगैरह उसको काट रहे हैं, हटा रहे हैं, ज़मीन वहाँ पे ला रहे हैं, तो ये कैमल जो हैं थ्रेटेंड हैं। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व भी कर लेते हैं यूपीएससी का जो दो हज़ार सोलह में सिक्सटीन में आया था। क्या यूनिक है खड़ाई कैमल के बारे में, एक जो कि ब्रीड है जो कि इंडिया में पाया जाता है। ब्रीड दो हज़ार पंद्रह में डिक्लेयर किया, दो हज़ार सोलह में यूपीएससी को इस पर जो है मजा आ गया क्वेश्चन पूछने में। पहला क्वेश्चन ये है, पहला ऑप्शन ये है, it is capable of swimming up to three kilometres in sea water. मैंने आपको बोला था ये थोड़ी दूर जाएगा, ऐसा नहीं है कि वो इंग्लिश चैनल पास कर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। पास में होता है मैनग्रोव्स तो वहीं तक जाता है। तो आपको एक चलिए ऑप्शन यहाँ पे लगा कि हाँ थ्री किलोमीटर हो सकता था, नहीं हो सकता था, आप कन्फ्यूजन में है। तो चलिए इसको मैं हॉरिजेंटल लाइन देता हूँ कि यहाँ मुझे कन्फ्यूजन है, नहीं पता है। It survives by grazing on mangroves, ये तो मैंने आपको पढ़ाया है, ये तो पक्का है कि टू पक्का होगा क्योंकि मैनग्रोव्स पे सर्वाइव करता है। अगर मैनग्रोव हटा रहे हैं तो खत्म होने की बात हो रही है तो मतलब कि मैनग्रोव पे सर्वाइव करता है। It lives in the wild and can not be domesticated. अभी मैंने आपको बोला था कि मलधारी कम्युनिटी जो है इसको डोमेस्टिकेट करती है, कोई भी कैमल होगा डोमेस्टिकेट ही होता है, वाइल्ड में नहीं रहता, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। अब बताइए कि थ्री नहीं होगा, ये हमें पता है, तो लास्ट का डी ऑप्शन हटा दीजिए, यहाँ पे थ्री है, सी हटा दीजिए, यहाँ भी थ्री है, बी हटा दीजिए, यहाँ भी थ्री है, तो क्या बचा आपके पास? आपको कंफ्यूजन था कि वन होगा कि नहीं होगा, आप नहीं जानते थे तीन किलोमीटर, लेकिन आंसर तो मिल गया ना वन एंड टू। तो इसका मतलब ये है कि तीन किलोमीटर तक स्विम कर सकता है सी वाटर में और मैनग्रोव से डिपेंडेंट रहता है। आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो इस तरह से जो हमारा कच्छ वाला एरिया जो है, ग्रेटर रन ऑफ कच्छ और smaller Rann of, little Rann of Kutch, ये जो है कंप्लीट हो गया। लूनी रिवर वगैरह हमने देख लिया, यहाँ पे जो है आपका डिस्प्यूट वो भी देख लिया हमने, कौन सा, सर क्रीक वाला, ठीक है। ये तो आपका रन ऑफ कच्छ है, रन ऑफ कच्छ है जहाँ पे सॉल्ट मार्शेज हैं। उसके अलावा ये देखिए ये कच्छ है, ये एरिया जो है कच्छ कहलाता है, उसके ऊपर रन ऑफ कच्छ है। नीचे जो ये आप देख रहे हैं, है ना, ये पूरा जो एरिया है सौराष्ट्र कहलाता है, है ना, ये पूरा एरिया जो है सौराष्ट्र कहलाता है। फिर आपके ये तो पुराने पुरानिक नाम है, यहीं पे जामनगर है जो कि आपको जानते हैं रिफाइनरी वगैरह है, पोरबंदर है, महात्मा गांधी याद आने चाहिए, जूनागढ़ है, इंस्क्रिप्शन याद आने चाहिए, है ना। और बाकी भावनगर है, भावनगर से आपको पता ही होगा, यहाँ भावनगर से भरूच के बीच में रोरो फेरी वगैरह चलाई थी मोदी जी ने, तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर बाकी लेकिन आप चले जाइए यहाँ पे, ये जो एरिया देख रहे हैं पे नॉर्थ गुजरात है, पाटन, मेहसाना, सबरकांठा, ये सारे जो एरिया हैं आपके नॉर्थ गुजरात है। नॉर्थ गुजरात की जो बाउंड्री है देखिए राजस्थान से मिल रही है ना, राजस्थान से मिल रही है। तो आप बताइए कि राजस्थान से मिल रही है तो क्या बात है। ये आपको एक चीज़ बताता हूँ, आपको पता है कि गुजरात में जो है लिकर पे बैन है, लेकिन आपको ये भी पता है कि राजस्थान में लिकर पे बैन नहीं है। तो गुजरात में जब लिकर पे बैन है तो जो इंसान है पास में कहाँ जाना चाहेगा, वो राजस्थान जाना चाहेगा।
यहीं पे जो आपका नॉर्थ गुजरात है, इसी के आसपास आपका राजस्थान का उदयपुर वाला एरिया है, वो भी आज मैपिंग कराऊंगा राजस्थान की। तो लोग जो है वीकेंड पे क्या करते हैं, यहाँ से निकल के चले जाते हैं राजस्थान, और माउंट आबू वगैरह है वहीं पे, वहाँ से जम के जो है माउंट आबू है वहीं आसपास में, तो माउंट आबू में जाके जम के जो है दारू वारू पीते हैं। एनीवे, उसके नीचे चले आइए, सेंट्रल गुजरात है, यहाँ पे आपका अहमदाबाद है। अहमदाबाद के अंदर ही जो है गांधीनगर छोटी सी जगह है, तो कैपिटल बोलेंगे तो गांधीनगर बोलेंगे, ऐसे वो डिस्ट्रिक्ट जो है आप मतलब ओवरऑल जो एरिया है वो अहमदाबाद कहलाता है। ये सेंट्रल गुजरात है पूरा। यहाँ पे बड़ौदा है ना, भरूच, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट। नर्मदा डिस्ट्रिक्ट क्यों? क्योंकि नर्मदा यहीं आके देखिए समुद्र में मिल जाती है। समझ गए इस बात को? समझ गए? क्लियर है? ठीक है, नर्मदा यहीं आके समुद्र में मिलती है, इसीलिए इसको हम लोग नर्मदा डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं। बाकी भरूच सारे जो डेवलप्ड एरिया बढ़िया वाले यहाँ पे हैं, तो इतने डेवलप्ड एरिया हैं क्या? नहीं, और चले आइए साउथ गुजरात, गुजरात चले आइए। ये क्या कि साउथ गुजरात आपके बिल्कुल आपके मुंबई के आसपास है, तो ये एरिया भी बहुत डेवलप्ड है। आपको ऊपर जो है यहाँ पे नर्मदा आके मिलेगी समुद्र में, east to west flowing rivers, remember. और जो नीचे आके मिलेगी यहाँ पे वो तापी मिलेगी, है ना, तापी जो है यहाँ पे मिल जाएगी समुद्र में। ये दोनों रिवर्स का ये लोकेशन बनता है। यहीं पे सूरत है, डायमंड फैक्ट्री के लिए फेमस है, है ना। और वहाँ पे आप देखिए वलसाड वगैरह है। तो ये एरिया हो गया आपका साउथ गुजरात, समझ गए। ये जो आपका सेंट्रल गुजरात है वहाँ पे आपका मध्य प्रदेश का बॉर्डर आता है। ये जो साउथ गुजरात है यहाँ पे महाराष्ट्र का बॉर्डर आता है। राजस्थान का बॉर्डर कहाँ था मैंने आपको बता दिया। बाकी आप खुद ही गेस कर लीजिए गल्फ ऑफ कैम्बे कहाँ है और गल्फ ऑफ कच्छ कहाँ है। गल्फ ऑफ कच्छ जो है ये वाला एरिया है क्योंकि यहाँ पे कच्छ है। गल्फ ऑफ कैम्बे को आप बॉम्बे से याद रखिए, मैंने बताया, बताया कि नीचे बॉम्बे है, तो गल्फ ऑफ कैम्बे या खंभात जिसको बोलते हैं वो ये वाला गल्फ है। दोनों गल्फ है, ठीक है। ये एरिया जो है गुजरात का काफ़ी इंडस्ट्रियल एरिया, मैं बताता हूँ क्यों। नीचे आप जो लोकेशन देख रहे हो ये वाइट वाला, ये दादरा एंड नगर हवेली है। दादरा एंड नगर हवेली जो है काफ़ी बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है, काफ़ी डेवलपमेंट है, काफ़ी जो केमिकल वगैरह की फैक्ट्री लगी हुई हैं, तो गुजरात के कई लोग यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट पाते हैं, बाकी इंडिया के भी कई लोग यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट पाते हैं। दमन दीव जो है वो भी यही है, वापी जिला है गुजरात का, उसके आसपास है। दमन दीव में याद रखिएगा कि दमन जो है वो लैंडेड है, दीव जो है समुद्र में काफ़ी दूर है, दोनों एक ही जगह में काउंट होते हैं, लेकिन दीव जो है समुद्र में काफ़ी दूर है। लोग जो है वहाँ कभी-कभी पर्यटन के लिए जाते हैं, दीव बहुत छोटी सी जगह है, तो आप दमन दीव को ठीक है एज ए टेरिटरी साथ समझें, लेकिन वो काफ़ी समुद्र में दूर है। दीव दमन जो है यहाँ आपके ज़मीन से जुड़ा हुआ है और वहाँ पे समुद्र का जो है वहाँ पे नज़ारा आप उठा सकते हैं। तो ऑफिशियल गुजरात स्टेट का जो पोर्टल है उसमें बोलते हैं कि फाइव रीजन है। पहला रीजन है कच्छ, दूसरा है सौराष्ट्र, तीसरा है नॉर्थ गुजरात, चौथा है सेंट्रल गुजरात, पांचवा है साउथ गुजरात। सारे मैंने आपको बता दिए। कच्छ की एक और खासियत है, कच्छ जो एरिया है वहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट है कच्छ, ज्योग्राफिकली वो पूरे इंडिया का लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। ज्योग्राफिकली जो है भारत का वो लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। तो आपके मन में क्वेश्चन उठना चाहिए कि सेकंड कौन होगा? लेह। लेह जो है भारत का दूसरा सबसे बड़ा ज्योग्राफिकली लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। और इन दोनों की ये खासियत है कि चूंकि इनकी पॉपुलेशन इतनी कम है इसीलिए इनको जो है ज्योग्राफिकली बहुत बड़ा बना दिया गया है। लेह के भी आपको पॉपुलेशन पता है बहुत कम है। गुजरात का भी जो लीस्ट पॉपुलस जिला है वो आपका डिस्ट्रिक्ट ऑफ कच्छ ही है, है ना।
क्योंकि इसमें हाफ ऑफ द लैंड जो है अनइनहेबिटेड है, लोग नहीं रहते। जैसे great Rann of Kutch, little Rann of Kutch, यहाँ पे लोग जो है ऑलमोस्ट नहीं रहते। North western most area of Gujarat है, इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर बनाता है। यहाँ जो लैंग्वेज यूज होती है प्रीडोमिनेंटली देखिए कच्छी या कच्छी यूज करी जाती है लैंग्वेज, और जो है थोड़ा बहुत यहाँ पे सिंधी, चूँकि सिंध का बॉर्डर उधर से पाकिस्तान से मिल रहा है तो सिंधी लैंग्वेज भी होगी और गुजराती भी होगी। ये जो आपका कच्छी लैंग्वेज है, याद रखिएगा गुजराती का डायलेक्ट नहीं है, वो सिंधी लैंग्वेज का डायलेक्ट है। क्यों? क्योंकि ये जो आप देख रहे हो ना यहाँ पे गुजरात का ये कच्छ, इसके ऊपर जब देखोगे पाकिस्तान तो ये इधर का सिंध का एरिया है। तो ये एरिया कवर हो गया ना कच्छ अच्छे से, लिटिल रन और ग्रेट रन। वहाँ मैंने आपको मार्क करके दिखाया था, आप देख लीजिए कच्छ है, ये जिला हो गया, इसमें जो डेजर्ट वगैरह है ये रन ऑफ कच्छ हो गया, ये लिटिल रन ऑफ कच्छ हो गया। आपको बताया था कि ये वाला जो एरिया है नीचे ये पूरा निकला हुआ, ये सौराष्ट्र पेनिनसुला है। ये सारे इसमें डिस्ट्रिक्ट आते हैं, जामनगर वगैरह बताया था, पोरबंदर बताया था, इसके अलावा राजकोट है, जूनागढ़ है, ये सारे हैं। याद रखिएगा द्वारका भी यहीं पे है, बिल्कुल समुद्र के पास। अच्छा, इस मैप में आपको वो चीज़ भी क्लियर हो जाएगी कि मैंने दमन एंड दीव बोला था, तो देखिए दमन जो है आपके ये यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये यूनियन टेरिटरी दमन जो है उसका दीव देखिए कहाँ पे है, दीव यहाँ पे है, समझे। गल्फ ऑफ खंभात ये हो गया, गल्फ ऑफ कैम्बे बोलेंगे, गल्फ ऑफ कच्छ ये हो गया, पहले बता दिया, अरेबियन सी है अराउंड, ये सारी चीज़ें तो आपको क्लियर हैं। ये जो आपका सौराष्ट्र है, सौराष्ट्र में जो लैंग्वेज है, डायलेक्ट है, वो कठियावाड़ी है। यहीं पे काठियावाड़ी भी बोलते, काठियावाड़ भी बोलते हैं उसको, काठियावाड़ी यहाँ पे लैंग्वेज बोली जाती है और ये गुजराती से थोड़ा सा डिफरेंट होता है, है ना, लेकिन उसी का मिलता जुलता है, ये सिंधी से मिलता जुलता नहीं है लाइक आपका कच्छी। नॉर्थ गुजरात आपको बता ही दिया था, डेवलप्ड एरिया है, ये नॉर्थ पार्ट में है, इसके बारे में आप जान लीजिए बस इतना कि गांधीनगर उसके अंदर आता है। अहमदाबाद देखिए सेंट्रल गुजरात में आता है और जो उसका गांधीनगर है वो नॉर्थ गुजरात में आता है। नॉर्थ गुजरात तो प्रॉपर एरिया है, तो लैंग्वेज जो है गुजराती लैंग्वेज ही यूज होगी, थोड़ा बहुत डिफरेंस है। बाकी जो सेंट्रल गुजरात है, यहाँ वाला एरिया जो दिखाया था आपको, अहमदाबाद, भरूच, दाहोद भी है वहाँ पे, है ना, दहेज दाहोद सुना होगा आपने। बाकी आनंद भी वहीं पे है, आपको पता ही है आनंद में जो आपका अमूल वगैरह का है ना, ठीक है। और बाकी छोटा उदयपुर, क्योंकि आपके <laughs> उसके मतलब पास में जो है उदयपुर पड़ेगा, तो खेड़ा, खेड़ा भी है, खेड़ा सत्याग्रह आपने सुना होगा, और पंचमहल वगैरह। खैर इसके बारे में ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। बाकी उसके नीचे साउथ गुजरात पढ़ाया था, यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो भी देखिए आपका गुजराती का ही एक डायलेक्ट चलता है, तो इतना ही है। गुजरात का मैप जो है मुझे लगता है आपको पूरा समझ में आ गया होगा। और ये तो मैंने आपको बता ही दिया इंस्क्रिप्शन वगैरह, कार्विंग वगैरह का, पुष्यगुप्त के बारे में, रुद्रदमन के बारे में। रुद्रदमन के बारे में नहीं बताया ना। अब मेरी बात थोड़ी ध्यान से सुनिए, मैं आपको रुद्रदमन गुजरात में जो था वन उसके बारे में पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे अभी टॉपिक बहुत डेप्थ में ले जाने वाला हूँ, हद से ज़्यादा डेप्थ में, तो आप जो है आप मेंटली प्रिपेयर हो जाइए सारी चीज़ों को समझने के लिए, क्योंकि इन्फॉर्मेशन का फ्लड आएगा। अभी तक तो आया हुआ ही था बल्कि, और ज़्यादा फ्लड आएगा। अब मैं इसको ये पढ़ा रहा हूँ इसलिए क्योंकि आपके किसी भी जो है बुक्स में ncert कहीं भी तमिलनाडु ये चीज़ें पढ़ाई नहीं जाती या कोई जो है कोचिंग में नहीं पढ़ाते, और यहीं से जो आपका जो हिस्ट्री है, ancienthistory है, वीक हो जाता है, क्योंकि आप जो है पूरा जो है कॉन्टेक्स्ट नहीं समझ पाते हो कि इंडिया का तो पढ़ा देते हैं, वर्ल्ड में क्या हो रहा था नहीं पढ़ाते, बाहर से कौन लोग आए कैसे आए वो सारी चीज़ें नहीं पढ़ाते, कौन से ट्राइब थे नहीं थे, नोमैडिक थे, आप सब कंफ्यूज हो जाते हो कि स्काइथियन कौन थे, साका कौन थे, रुद्रदमन कौन था। तो सारा डिटेल मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, प्लीज़ ध्यान से सुनिए। आप चाहिए तो एक ब्रेक ले लीजिए, इसी कारण ये लेक्चर लंबा हुआ है और यहीं पे वो सारी जो है डेप्थ में हम जाएंगे, ज्योग्राफी से रिलेट करेंगे हिस्ट्री को और पूरा जो है एक एंशिएंट यूरोपियन एशियन जो माइग्रेशन हुआ था उसको समझने की कोशिश करेंगे। बुक में नहीं मिलेगा, ध्यान दीजिएगा, लेकिन अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा, ऊपर से नीचे जा रहे हैं ना, मेजर से नीचे जा रहे हैं होलिस्टिक व्यू के लिए। सबसे पहले जो मैं आपको चीज़ समझाना चाहूँगा, यूरेशियन स्टेपी। ये आपने ज्योग्राफी में भी शायद पढ़ा होगा, स्टेपी क्लाइमेट है ना। ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं लाइट वाला ब्लू वाला एरिया जो मार्क किया हुआ है वो यूरेशियन स्टेपी। आप देख सक रहे हैं कि यूरेशियन क्यों बोल रहे हैं कि आपके एशिया में भी है, यूरोप में भी है, तो यूरेशियन हो गया। स्टेपी क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि स्टेपी क्लाइमेट है, मतलब ग्रासलैंड्स हैं। पहले जो इंडिया में एंशिएंट टाइम पे माइग्रेशन हुए तो लोग जो बाहर से आए थे ना, तो कभी भी वो हिमालय चढ़ के नहीं आए थे, ऐसे कोई नहीं आया है ना। जो कोई भी आया है इंडिया में तो वो देखिए ऐसे होके आया है, इधर से आया, ईरान वगैरह होकर आया, अफगानिस्तान हुआ, पाकिस्तान हुआ, फिर यहाँ से इंडिया में। आप किसी का भी माइग्रेशन देख लो, आर्यन का देखोगे तो ऐसे आए, ठीक है। आप देखोगे कि आपके यूजी ट्राइब वगैरह जो हैं या जो स्काइथियन आए, साक आए, वो ऐसे आए, है ना। इंडो ग्रीक्स वगैरह भी आए तो देखिए ऐसे आए, हर कोई ऐसे ही ऊपर से आया, आपके नॉर्थ वेस्ट से आया है, क्योंकि ये जो नीचे का एरिया देख रहे हो यहाँ पे घने जंगल थे, ऊपर का एरिया जो देख रहे हो वहाँ हिमालय थे, तो इधर से इस एरिया से माइग्रेशन नहीं हुई इंडिया में। मेजर करके दिखाऊं क्या? हाँ, यही है आपका यूरेशियन स्टेपी जो आप देख रहे हो लाइट ब्लू में, ठीक है। आप इनका एक्सटेंट देखो, यहाँ ब्लैक सी देख रहे हो, ठीक है, यहाँ कैस्पियन सी देख रहे हो, ये सारे सी के नॉर्थ एरिया में लेके यहाँ तक पूरा देखो आप, मतलब रशिया के मतलब यहाँ तक पहुँच गए हैं। ये जो ग्रासलैंड है ये आपका यूरेशियन स्टेपी क्लाइमेट कहलाता है। यहाँ के लोगों के पास घोड़े थे पहले, तो ग्रासलैंड था, घोड़े थे, तो ये लोग बड़ी-बड़ी यात्राएं करते थे। ऐसे इनका माइग्रेशन होगा पूरे वर्ल्ड में, इधर जाएंगे, इधर जाएंगे, ठीक है, इधर जाएंगे, और फिर ये देखिए इनका एक ब्रांच जो है ऐसे करके इंडिया में भी आएगा अफगानिस्तान से होते हुए। याद रखिएगा ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे, ये हिमालय वाला एरिया या इधर म्यांमार वाला एरिया, यहाँ पे घने जंगल बड़ी पहाड़ियाँ थी, तो यहाँ से डायरेक्ट कोई नहीं आएगा, जो आएगा ऐसे घूम के देखिए, है ना, ऐसे होके आएगा। तो इस यूरेशियन स्टेपी की बात करें तो इसको ग्रेट स्टेपी भी बोलते हैं या स्टेपीज भी बोलते हैं। ये एक वास्ट स्टेपी का इको रीजन है यूरेशिया में, जो कि इसको हम लोग क्लाइमेट के नाम पे, बायोम के नाम पे, कौन सा बायोम बोल रहे हैं, temperate grassland, savanna and shrubland biome. अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि मतलब ये तो मतलब आपका टेम्परेट ग्रासलैंड दिख रहा है, तो आप इसको मतलब टेम्परेट ग्रासलैंड, सावन्ना और ये श्रबलैंड बायोम सब कुछ क्यों बोल रहे हो, है ना।
आप तो जनरली इसको यूरेशियन स्टेपी के नाम से ही जानते हो, तो सब क्यों बोल रहे हो? क्योंकि आपका जो world wide fund for nature है उसने ये डिफाइन किया बायोम, और उसमें टेम्परेट ग्रासलैंड, सावन्ना और श्रबलैंड सब आते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, और ये पूरा जो आपका एरिया हो गया, फिर ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में हो गया, सारे को मिला के, सारे को मिला के टेम्परेट ग्रासलैंड, सावन्ना और श्रबलैंड बायोम बोला जाता है। ये वर्ल्ड वाइड फंड फॉर जो नेचर है, इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के बारे में, तो उसकी डेफिनेशन है ये। इसमें ग्रास होते हैं, श्रब होते हैं, तो घोड़े होंगे, नोमैडिक पीपल होंगे जो कि घास पे अपने जानवरों को खिलाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे, तो बड़े लड़ाकू प्रवृत्ति के लोग होंगे, नई ज़मीन चाहेंगे क्योंकि पैस्टोरलिज्म करना है। वैदिक लोग भी तो पैस्टोरलिज्म के चक्कर में आ गए ना इंडिया में। ये, ये इसलिए बोल रहे हैं टेम, इन, इसका जो है क्लाइमेट जो होता है टेम्परेट होता है, आपको पता ही है, चाहे वो साउथ हो या नॉर्थ हो, ये जो क्लाइमेट है टेम्परेट है। ये तो बायोम हो गया। इस हैबिटेट टाइप को नॉर्थ अमेरिका में जो यहाँ पे आप देख रहे हो उसको प्रेरी बोलते हैं, काफ़ी जानवर वगैरह पाले जाते हैं वहाँ पे, सुअर वगैरह। साउथ अमेरिका जो देख रहे हो यहाँ पे उसको पंपास बोलते हैं। साउथ अफ्रीका में क्या बोलते हैं, यहाँ पे भी है थोड़ा सा, तो साउथ अफ्रीका में उसको वेल्ड बोलते हैं। और आपके जो एशिया है, ये वाला जो एरिया था, उसमें इसको स्टेपी बोलते हैं। तो आप जो है इस हिस्ट्री के लेसन में स्टेपी पे बात करोगे। तो ये जो स्टेपी है कहाँ से कहाँ तक स्ट्रेच करता है, जब आप इन कंट्रीज़ को देखोगे मैप में तो आपको पता चलेगा कि बल्गारिया, रोमानिया, माल्डोवा जो आज की कंट्रीज़ हैं, in fact Ukraine, western Russia, Russia है ना यहाँ पे, तो रशिया का वेस्टर्न पार्ट भी इसमें आ गया। कजाकिस्तान, जिनजियांग, चाइना का जिनजियांग है ना, उइगर प्रोविंस वाला, जहाँ पे आपके मुस्लिम है, उइगर मुस्लिम है जिनका शोषण हो रहा है। मंगोलिया, ये देखो ऊपर मंगोलिया, मंगोलिया का भी अलग से लेक्चर मैंने पढ़ाया है, वो प्लेग वाले में मंगोलिया का मैप बताया मैंने। मंचूरिया यहाँ पे, ठीक है, जिस पे जापान ने कब्जा कर लिया था। और बाकी कई सारे इसमें भी जो पुस्ताज वगैरह जो कि हंगरी में आ जाएंगे, है ना। एंशिएंट टाइम में ये जो है माइग्रेशन का रूट था। पैलियोलिथिक एज से ही जो है आपका स्टेपी जो रूट है वो central Europe, eastern Europe, western Asia और सेंट्रल एशिया, ये सारे को ये कनेक्ट करता आया है, याद रखिएगा। और इसी से बाद में सिल्क रूट भी डेवलप हुआ है। इस एरिया में एक खास बात क्या है, मैंने आपको पहले बताया कि नोमैडिक एम्पायर डेवलप हुए, कई ट्राइबल कन्फेडरेशन डेवलप हुए, है ना, जैसे स्काइथिया, है ना, बाकी आपके जो हून जो थे, हूनिक एम्पायर, वो भी इसमें डेवलप हुआ। बाकी देखिए ट्रांसो, ट्रांसोजियाना, सोगाडियाना, ये मंगोल्स भी देखिए इसी में डेवलप हुए थे। मंगोल में वो चंगेज खान को याद रखिए, गेंगिस खान को, जिसने कि पूरा ये एरिया जीत लिया था, है ना, <laughs> वो भी इसी का था, मंगोल था, वो भी इसी क्लाइमेट का था। अब मैंने यहाँ पे आपको एक मेजर ओवरव्यू दे दी। उसी क्लाइमेट में मैंने बोला कि आपको वहाँ पे स्काइथियन भी थे, तो स्काइथियन के बारे में पढ़िए, तब उसके और नीचे लेवल पे आएंगे, ठीक है। ये स्काइथियन कल्चर जो था, इसको Scythian culture, Scytho Siberian culture, early nomadic culture, Scythian civilization, तरह तरह के नाम दिए गए हैं। ये आपके एंटायर यूरेशियन स्टेपी में आयरन एज से लेके, मतलब आयरन एज में लेके नाइन्थ सेंचुरी बीसी से लेके देखिए सेकेंड सेंचुरी एडी तक, बताइए नाइन्थ सेंचुरी बीसी से लेके ऑलमोस्ट ग्यारह सौ साल यहाँ पे रहते हैं। और कुछ लोगों का कहना है कि इन्हीं के नाम पे पूरे एरिया को हम लोग जो आपका स्टेपी वाला है उसको नाइन्थ सेंचुरी बीसी से लेके सेकेंड सेंचुरी एडी में हम स्काइथिया बोल देंगे।
पहले भी बताया कि इनको को जो इनके पास खास बात ये थी कि इनके पास हॉर्सेज बहुत थे क्योंकि ग्रासलैंड थी। अगर आप मैप पे देखना चाहोगे तो कुछ ऐसा मैप बनेगा, देखिए यहाँ से चले आइए, आप जो देख रहे हैं यहाँ पे ये ब्लैक सी है, ये वाला वाटर एरिया जो यहाँ पे पॉइंट कर रहा हूँ ब्लैक सी है। ब्लैक सी के थोड़ा ऊपर से शुरू करिए, है ना, ऊपर भी एक ब्रांच चल रही है ना, ठीक है। ये चलिए आइए, यहाँ पे कैस्पियन सी आए, कैस्पियन सी के ऊपर ऊपर चलते जाएंगे, ऊपर ऊपर चलते जाएंगे, फिर यहाँ देखिए आपका जिनजियांग जो है चाइना का, यहाँ तक पहुँच जाएंगे। और ये जो एरिया है यही जो था पूरा स्काइथियन एरिया था, स्काइथियन एम्पायर था, है ना। इसमें कई जो है स्काइथियन ट्राइबल्स थे। ये पूरा आपका यूरोपियन का जो स्टेपी है, इसमें नाइन्थ सेंचुरी बीसी से लेके सेकेंड सेंचुरी एडी तक ये लोग यहाँ पे थे। अब यहाँ पे इंडिया का मैप देखिए, अगर ये इंडिया आएंगे तो कैसे आएंगे, ऑब्वियसली ऐसे आएंगे, है ना। तो चलिए इतना आपने समझ लिया, स्काइथिया समझ लिया, पहले आपने स्टेपी समझ लिया यूरोप यूरेशियन। ये तो मैंने आपको जो है पूरा ओवरऑल स्काइथियन कल्चर बताया ना, उसमें पार्टिकुलर एक को ले लीजिए स्काइथियंस को, स्काइथियन कल्चर बता दी, उसमें एक स्काइथियन को अलग से ले लीजिए। वो जो स्काइथियन है उन्हीं को हम लोग स्काइथ, कई लोग साक भी बोलते हैं, साकाय भी बोलते हैं, या फिर दूसरा जो ये सब नाम है इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको साक और स्काइथियन जानना है। इन लोगों ने, नोमैडिक पीपल तो थे ही, आपको पता ही है पहले, इन लोगों ने ये स्टेपी को, पॉन्टिक स्टेपी को, पॉन्टिक स्टेपी उसी का पार्ट है, उसी स्टेपी का सेवेंथ सेंचुरी बीसी से लेके थर्ड सेंचुरी बीसी तक ऑक्यूपाई किया था। देखिए पूरा जो स्काइथियन कल्चर था वो नाइन्थ सेंचुरी बीसी से सेकंड सेंचुरी एडी बता रहा हूँ, उसमें जो एक खास खाली स्काइथियंस थे वो सेवेंथ सेंचुरी बीसी से लेके थर्ड सेंचुरी बीसी तक इसको ऑक्यूपाई करते हैं, बीसी तक, ठीक है, ऑक्यूपाई करते हैं। और वो एक वाइडर जो स्काइथियन कल्चर था उसका पार्ट थे, पहले बता दिया है, जो कि यूरेशियन स्टेपी में रहते थे। आपको कंफ्यूजन हो रहा हो कि पॉन्टिक स्टेपी उस यूरेशियन स्टेपी का कितना पार्ट है, तो देखिए ब्लैक सी देख रहे हैं आप, ये कैस्पियन सी देख रहे हैं, इसके ऊपर चले जाइए यहाँ से, इतना जो एरिया है ये पॉन्टिक स्टेपी था जिसमें आपके स्काइथियंस रहते थे, है ना, साक रहते थे। अब चले आइए उसके नीचे साक पे। साक मैंने आपको पहले ही बताया, साका साक जो भी है वो स्काइथियंस ही थे। कुछ लोग इसको जो है स्काइथियन से थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करते हैं, लेकिन ये जो है उसी की तरह मिलते जुलते लोग थे। ये जो आपके पिछले में मैंने आपको साक पढ़ाया, स्काइथियन पढ़ाया, वही पॉन्टिक स्टेपी में रहने वाले। देखिए ना, दो closely related Sakas are to be distinguish from the Scythians of the Ponti Pontic steppe. अब अपने हिस्ट्री के लिए दोनों को एक ही याद रखिए, हल्का फुल्का डिफरेंस था, उसी का ये लोग पार्ट थे। अराल सी के आसपास रीजन की बात हो रही है। ये जो साक थे ऑब्वियसली स्काइथियन कल्चर का पार्ट थे। लैंग्वेज थी इनकी स्काइथियन लैंग्वेज। अब मैंने आपको यहाँ बताया कि ये साक का एक्सटेंट पहले बता देता हूँ। पहले तो ये देखिए कि ये साक का जो मैंने बात की, साका की बात की, स्काइथियन की बात की, ये नोमैडिक थे, ईरानियन पीपल, ईरान तक इनका एक्सटेंट था। और ये हिस्टोरिकली जो आपकी यूरेशियन स्टेपी में तरीम बेसिन जो चाइना का, वहाँ तक इनका एक्सटेंट था। इस बात को आपने समझ लिया। होता क्या है कि साक को ये सेवेंथ सेंचुरी बीसी से लेके रह रहे थे, लेकिन सेकेंड सेंचुरी बीसी में क्या होता है, इन पे एक चीज़ होती है, इन साक पे अटैक कर देते हैं यूजी ट्राइब। यूजी ट्राइब आते हैं सोगाड़िया, है ना, और बैक्टीरिया में इनको एक्सपेल कर देते हैं। अब वो मैं बता रहा हूँ कि यूजी ट्राइब कहाँ से आ रही है और ये साक को सेकेंड सेंचुरी बीसी में वो कैसे सोगाड़िया और बैक्टीरिया में भेज दे रहे हैं और सोगाड़िया और बैक्टीरिया है कहाँ, है ना। वहाँ सोगाड़िया और बैक्टीरिया में पहले सोगोड़िया जो भी है, सोगड़िया और बैक्टीरिया में पहले एक्सपेल करने के बाद कौन एक्सपेल कर रहा है? यूजी ट्राइब। यूजी ट्राइब आएगी चाइना के साइड से और जो आपके यूरेशिया में रहने वाले सेकेंड सेंचुरी बीसी में साका ट्राइब थी, नोमैडिक ट्राइब थी, उसको एक्सपेल करके सोगडिया और बैक्टीरिया में भेज देगी। उतना ही नहीं, धीरे धीरे और उनको एक्सपेल करेगी और बाद में जो आपके इंडिया का नॉर्थ वेस्ट इंडियन सब कॉन्टिनेंट में वहाँ भेज देगी। और जैसे ही वो इंडिया में आएंगे उनको हम लोग साक और स्काइथियन नहीं बोलेंगे, इंडो स्काइथियंस बोलेंगे। आपको अब चीज़ें ये क्लियर हो गई होंगी। तो जो इंडिया में आए साक एक्सपेल होने के बाद यूजी द्वारा, उसको तो हम लोग इंडो स्काइथियन बोलेंगे, लेकिन इसकी कुछ और ब्रांच निकली होंगी। तो एक जो है अदर साका का जो इन्वेजन हुआ वो पार्थियन एम्पायर में हुआ। पार्थियन एम्पायर क्या हुआ? ईरान में जो एम्पायर था उसको बोलते थे उस टाइम पे पार्थियन एम्पायर, ठीक है। और वहीं पे ईरान के एरिया में सिस्तान नाम का एरिया है जो कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान का जो नीचे वाला पोर्शन है, रेगिस्तान है, वो सिस्तान है, वहाँ वो लोग सेटल हो गए। बात को समझिए, साक को सेकेंड सेंचुरी बीसी में यूजी ट्राइब आई और उन्होंने एक्सपेल करके पहले भेज दिया बैक्ट्रिया और सोगडिया में। ये बैक्ट्रिया और सोगडिया जो है, बैक्ट्रिया जो है अफगानिस्तान का नॉर्दर्न एरिया है, डोंट वरी, वहाँ भेज दिया। वहाँ से वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आए तो उनको हम लोग इंडो स्काइथियन बोलेंगे। लेकिन साक का एक और ब्रांच निकला यूजी के दमन के कारण, वो गया ईरान में। वहाँ उसने पार्थियन एम्पायर पे कब्जा कर लिया और जो ईरान का सिस्तान एरिया है वहाँ जाके बस गए। और बाकी जो है कुछ चाइना के यूनान में भी भागे, तो दो तीन जगह ये लोग भागे, तरीम बेसिन में भागे, टक, टकला में मकान डेजर्ट में भागे। उसके अलावा जो चाइना का काशगर एरिया है, यरकंड है, खोतान है, वहाँ भी जाके ये लोग बस गए। अब भागे हुए थे तो बस गए, तो क्या इंडिपेंडेंट थे? नहीं, ये लोग वसाल बन गए। चाइना की जो डायनेस्टी थे, टांग डायनेस्टी थी, हान डायनेस्टी थे, उनके अंदर ये लोग जो है सबजुडिस रह गए, सब्सिडियरी रह गए, वसाल रह गए। उनका माइग्रेशन समझें उसके पहले यूजी ट्राइब समझिए। ये यूजी लोग कौन थे? ये जो देखिए एक एंशिएंट पीपल थे और इसको चाइनीज हिस्ट्री में नोमैडिक पेस्टोरलिस्ट बोला जाता है। सबसे पहले ये लोग भी इसी ग्रासलैंड में रहते थे, western part of the modern Chinese province Gansu. यहाँ पे चाइना का प्रोविंस था, मॉडर्न जो है वो गिंसू था। यहीं से यूजी ट्राइब निकले चाइना के पार्ट से। देखिए ऊपर जाते हैं आप, ये देखिए पूरा स्टेपी वाला एरिया है ना, जाते हैं जाते हैं जाते हैं ऐसे। देखिए वहाँ से जो है वहाँ पे रहने वाली ट्राइब कौन थी? साक या स्काइथियन। उनको देखिए यहाँ सोगाड़िया भेज देते हैं ना, सोगडियाना। इसके अलावा उनको पार्थियन भेज देते, पार्थिया भेज देते, यहीं पे ईरान है वहाँ भेज दिया। उसके अलावा उनको बैक्ट्रिया में भी एक्सपेल किया, ठीक है। और लास्ट में थोड़ी यूजी ट्राइब जो है एक्सपेल करते करते उनको सोगडियाना, पार्थिया भेजते भेजते, बैक्ट्रिया भेजते भेजते थोड़ी बहुत जो है इंडिया में भी आ जाती हैं। और इंडिया में कब आती हैं? थर्टी एडी के अराउंड आती हैं, इनकी एंट्री होती है। तो देख रहे हैं कैसे माइग्रेशन हो रहा है एक दूसरे के पीछे।
अब एक बहुत मज़ेदार बात सुनिए, ये लोग एक्सपेल कर रहे हैं स्काइथियंस को, साक को, वो लोग भी, उनका भी एक ब्रांच इंडिया में है, लेकिन एक्सप्लेन करते कर, एक्सपेल करते करते पीछे पीछे चलते चलते ये भी इंडिया आ रहे हैं। फर्स्ट सेंचुरी बीसी में इनकी पॉलिटिकल कंडीशन क्या बनती है कि इनके पांच जो हैं ग्रेटर यूजी के ट्राइब्स बनते हैं बैक्ट्रिया रीजन में। ये वाला जो आप यहाँ पे रीजन देख रहे हो, ये हिंदू कुश का जो माउंटेन है उसी के अराउंड अफगानिस्तान में बैक्ट्रिया रीजन है, एंशिएंट वाला। बैक्ट्रिया रीजन में इनके पांच मेजर ट्राइब थे यूजी के, यूजी के, ओके, मैं साक की बात नहीं कर रहा, यूजी जो पीछे पीछे आ रहे हैं, तो इनके पांच मेजर ट्राइब थे। उसी में से जो एक ट्राइब था वो कुषाण थे, है ना। तो आप क्या समझ रहे हैं, कुषाण कहाँ से आए थे? एक तरह से चाइना से आए थे, है ना। ऐसे होते हुए ये कौन से थे? यूजी थे। तो कुषाण क्या हुआ? यूजी ही है। कुषाण जो उनमें से एक मेजर ट्राइब था, वो बाकी सारे जो ट्राइब थे यूजी के उनको निगलने लगा, मतलब उनको सबज्यूम करने लगा, हराने लगा, अपने नेबरिंग पीपल को हराने लगा, इतने पावरफुल थे। और फाइनली जो है कुषाण थर्ड सेंचुरी एडी के अराउंड वगैरह इंडिया में अच्छा खासा कब्जा कर लेते हैं। इनफैक्ट जो पाटलिपुत्र के नॉर्थ का एरिया, पूरा पाटलिपुत्र नहीं, मथुरा वगैरह तक पहुंचेंगे, गैंजेटिक प्लेन तक रहेंगे, और चाइना का जो तरीम बेसिन है, मतलब ये पूरा एरिया जो है यहाँ पे, पूरा एरिया जो है यहाँ पे कौन फैल जाएंगे, आने का रास्ता वही होगा अफगानिस्तान पाकिस्तान से, याद रखिएगा, हिमालय क्रॉस करके नहीं आएंगे। ये पूरे एरिया में जो है कुषाण फैल जाते हैं। Kushan one of the major tribes of Yuezhi थे, जो कि बैक्ट्रिया में, मतलब अफगानिस्तान के आसपास बहुत पावरफुल हो गए थे, और आपका गैंजेटिक प्लेन में ही आ जाते हैं। लेकिन मेनली जो इनका इन्फ्लुएंस जो है कश्मीर वगैरह में रहता है। यही जो कुषाण है उस टाइम पे इस एरिया को वो लोग पूरा सिल्क रूट में कन्वर्ट कर देते हैं। और साथ ही साथ आपको पता होगा कि कुषाण ने फोर्थ जो है, मतलब बुद्ध कनिष्क जो था राजा, वो कुषाण डायनेस्टी का ही था, उसने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कराई गई थी, तो उसने जो है बुद्धिज्म से बहुत प्यार किया था, तो वो जो है वही बुद्धिज्म को चाइना में इंट्रोड्यूस करता है, क्योंकि वो चाइना से आया हुआ था। बाकी जो छोटे मोटे यूजी के ट्राइब थे उन्होंने क्या किया, तिब्बतन प्लेटू पे माइग्रेट किया, है ना, कुछ जो है चाइना का किनघाई प्रोविंस में चले गए। तो ये हुई आपकी यूजी की कंडीशन, ये हुआ आपका कुषाण एम्पायर, समझ गए। उसी कुषाण में कनिष्क था ना, जिसने आपकी फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी, तो ये जानना बहुत ज़रूरी था। कनिष्क का आर्ट आर्किटेक्चर भी है। बैक्ट्रिया अगर आप देखना चाहें तो बैक्ट्रिया जो है देखिए सेंट्रल एशिया का पार्ट है। हिंदू कुश माउंटेन जो है और जो ऊपर जो अमू दरिया रिवर है उसके बीच का एरिया पड़ता है, ये आप देख रहे हो, ये अफगानिस्तान का एरिया, यही बैक्ट्रिया है, यहीं पे कुषाण बहुत पावरफुल हो गए थे। बाकी अगर आप ज्योग्राफिकली देखो तो ये हिंदू कुश हो गया, ये पामीर नॉट है जहाँ से मानते कि सारी पहाड़ियाँ निकली इंडिया वगैरह की, इस बीच में बैक्ट्रिया था, यहीं पे कुषाण बहुत पावरफुल हो गए थे और कनिष्क वगैरह जो है इंडिया में रहे। फिर उस बीच में मैंने आपको सोगडिया बोला था, जहाँ पे भागे थे आपके साक वगैरह। सोगडिया यही एरिया है, ये भी अफगानिस्तान का देख रहे हैं, ये अफगानिस्तान का मैप है, राइट। तो इसके नॉर्थ में जो है सोगडियाना या सोगडिया है, ये एक मतलब एंशिएंट ईरानियन सिविलाइजेशन था। Presently Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, है ना, समरकंद, ये सारे जो एरिया हैं यहाँ पे ही आपका जो है सोगडिया है, सोगडिया था पहले। अब आ जाइए फिर से इंडो स्काइथियंस पे। मैंने आपको बताया था कि यूजी ट्राइब्स ने स्काइथियंस को रिप्लेस कर दिया, तो इंडिया में जो आए उनको हम लोग इंडो स्काइथियन बोलेंगे, है ना।
तो इंडो साकाज भी बोल सकते हैं, स्काइथियन और साका तो एक ही है। ये आपको पहले ही बताया था कि ये एरिया जो था ईरान वाले के एरिया में काफ़ी ज़्यादा रहते थे, तो नोमैडिक ईरानियन पीपल हो गए। साक और स्काइथियन ओरिजिन हो गया इनका। ज्योग्राफिकली तो वो ईरान के साइड से आए, लेकिन ओरिजिन क्या है, साक या स्काइथियन ओरिजिन है। जो आते हुए आए ये ऊपर से, तो सबसे पहले सोगडियाना आएगा, फिर बैक्ट्रिया आएगा, उसी के आसपास एराकोसिया भी है, फिर गांधार आएगा, आपके अफगानिस्तान में जो आज कंधार है, फिर चले आइए पाकिस्तान का सिंध, फिर कश्मीर जाएंगे, फिर पंजाब जाएंगे, हरियाणा जाएंगे, उत्तर प्रदेश जाएंगे, बिहार जाएंगे, राजस्थान जाएंगे, गुजरात जाएंगे, महाराष्ट्र जाएंगे। ये चीज़ जो है इनकी सेकेंड सेंचुरी बीसी से लेकर फोर्थ सेंचुरी एडी के बीच में होती है, याद रखिएगा। साउथ एशिया में जो फर्स्ट किंग आया साक का, उसका नाम था माउस या मोगा। माउस या मोगा नाम रखिएगा। ये फर्स्ट सेंचुरी बीसी में आया था और इसने अपना जो किंगडम स्टैब्लिश किया वो गांधार में है ना, गांधार जो अभी है इंडस वैली में स्टैब्लिश किया। उस टाइम पे ये जो एरिया था वेस्टर्न एशिया में, वहाँ पे आपके वेस्टर्न इंडिया में, वहाँ पे आपके इंडो ग्रीक्स का छत्रप चलता था। इंडो ग्रीक्स जो होते हैं छत्रप बनाते हैं, छोटे छोटे राज्य बनाते हैं और वहाँ पे टैक्सेशन लेते हैं, उसी के हिसाब से छत्रप बनाए जाते हैं, सत्रप भी बोलते हैं, और लोकल किंगडम भी थे। इन्होंने इंडो स्काइथियन उन सबको हराना शुरू किया और आपके नॉर्थ वेस्ट इंडिया में पहले कब्जा कर लिया। ये आप एरिया देख रहे हो ना, ये यहाँ पे ऐसे रूल करते थे पूरा जो आप देख रहे हो, तो थोड़ा बहुत महाराष्ट्र तक पहुँच जाएंगे, बाकी पाटलिपुत्र वगैरह तक पहुँच जाएंगे। यहाँ पे ये लोग एंशिएंट टाइम में ऐसे रूल करते थे। 150 बीसी से लेके 400 एडी के आसपास इनका प्रभाव था। यहाँ पे प्रभाव था येलो वाले में, बाकी ग्रीन वाले में ये लोकेटेड थे। देखो ये तक्षशिला है ना, सीगल, एराकोसिया, एराकोसिया आपको बोला ना आपके, देखिए ये पाकिस्तान का मैप है और अफगानिस्तान के बीच में ये जगह एराकोसिया है। मथुरा में भी प्रभाव था, बाकी थोड़ा उज्जैन, बारीगजा और पाटलिपुत्र ऐसे भी इनका प्रभाव था। ये आपके इंडो स्काइथियंस हो गए, राइट। अब ये मैंने आपको बताया था कि इनको भगा रही थी पीछे से यूजी ट्राइब, और यूजी ट्राइब में कौन आया था इंडिया में, वो कुषाण एम्पायर आया था। तो ये जो आपके इंडो स्काइथियन पहले यहाँ पे पहुंचे थे, तो कुषाण उनको छोड़ते नहीं। कुषाण क्या करते हैं, पीछे पीछे आते हैं और उनका एक राजा आइदर, यहाँ पे कंफ्यूजन है कि किसने इनको हराया था, इंडो स्काइथियन को हरा दिया कुषाण ने बाहर से आके, यूजी ने कहा कि एक तरह से स्काइथियन को हरा दिया। जिस राजा ने हराया था, आइदर वो कुर्जला कैडफाइसेस था जिसने आपके गोल्ड कॉइन इंट्रोड्यूस किए थे इंडिया में, या फिर वो कनिष्क था। इन दोनों में से कोई तो था जिसने हराया था, यहाँ पे कंफ्यूजन है। लेकिन हराया किसने, ये कुषाण एम्पायर जो कि एक यूजी ट्राइब का ही टाइप था, उसने हराया किसको, इंडो स्काइथियन को। लेकिन फिर भी ये माने नहीं, थोड़ा बहुत जो है ये रूल करते रहे सतरापेज की तरफ। इनके दो ब्रांच बने, एक ब्रांच बना आपका इधर नॉर्थ में और एक ब्रांच बना इधर वेस्टर्न इंडिया में, ऐसे ब्रांच बने। जो नॉर्दर्न सतरप बना और दूसरा बना वेस्टर्न सतरप, है ना। ये वाला जो मैप है ये नॉर्दर्न सतरप का है। देखिए इधर जो पाकिस्तान वगैरह के एरिया में एक सागला नाम की जगह थी, वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो प्रभाव था ये देखिए मथुरा तक था। ये नॉर्दर्न सतरप बना। एरिया आएगा आपके देखिए ईस्टर्न पंजाब से लेकर मथुरा, ये इंडो स्काइथियन का मैं नॉर्दर्न सतरप बना रहा हूँ। हारने के बाद भी उन लोगों ने थोड़ा बहुत यहाँ प्रभाव रखा। सिक्सटी बीसी से लेकर सेकंड सेंचुरी एडी तक इन्होंने नॉर्दर्न सतरप यहाँ पे थोड़ा बहुत रूल किया। ये इन्होंने किससे लिया था आपको पहले ही बताया था, इंडो ग्रीक को हरा के लिया था। इनको हराएगा कौन, यूजी वाला कुषाण हराएगा।
बाद में ये लोग जो नॉर्दर्न सतराप हैं उनको पूरी तरह कुषाण एम्पायर हरा देगा। कुषाण एम्पायर में प्रोबेबली वीमा कैडफाइसेस जो था, जो आया था वो कुजला कैडफाइसेस पहले वाला है ना, वीमा कैडफाइसेस जो इनको फाइनली हरा देगा। और क्योंकि वीमा कैडफाइसेस जो है मथुरा वगैरह में रूल कर रहा था 90 से लेकर 100 एडी के बीच में, है ना। तो जब वो मथुरा में रूल कर रहा था तो इनका एरिया तो चला गया। तो इस तरह से नॉर्दर्न सतरप जो है इंडिया में बाद में ख़त्म हो जाता है। और ये लोग बाद में खुद ही सतरप बन जाते हैं, ग्रेट सतरप के मथुरा के, और कनिष्क के जो कनिष्क जो बाद में आते हैं उसके अंदर ये लोग जो है खुद ही सतरप बन के रह जाते हैं। तो ये लोग विलुप्त हो जाते हैं धीरे धीरे। नॉर्दर्न सतरप कौन वाले? इंडो स्काइथियन वाले। मैंने तो ये ब्रांच बता दी, मैंने वेस्टर्न सतरप नहीं बताया अभी। ये रहा आपका जो एरिया है, ये वेस्टर्न सतरप। वेस्टर्न सतरप में इनका प्रभाव थोड़ा ज़्यादा था। 30 से लेके 405 एडी तक इन्होंने रूल किया। ये भी इंडो स्काइथियन थे, आपको पता ही, साक रूलर थे, वेस्टर्न सतरप था। ये सौराष्ट्र जो मैंने आपको मैप दिखाया था, इसके अलावा इंदौर के आसपास जो है आपके मध्य प्रदेश में मालवा का एरिया है वो हुआ। तो गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश में जो था वेस्टर्न सतरप था। और देखिए ये कंटेम्प्रेरी थे किसके? कुषाण के होंगे, क्योंकि उसके नॉर्दर्न सतरप को कुषाण हरा रहे हैं, नॉर्थ में हरा रहे हैं, क्योंकि उनको मथुरा में रूल करना है, कश्मीर में रूल करना है। लेकिन इसका जो वेस्टर्न सतरप था वो बचा हुआ था। तो वेस्टर्न सतरप को कौन हराता है? इनकी लड़ाई हो जाती है यहाँ पे जो आपका डेक्कन में एक चल रहा था, सातवाहन जो चल रहे थे, वो आगे पढ़ेंगे आराम से। सातवाहन से इनकी लड़ाई हो जाती है और सातवाहन जो इनको हरा देते हैं। The power of Saka rulers started to decline in the second century AD after Saka rulers were defeated by emperor Gautamiputra Satakarni of Satavahana dynasty. Satavahana dynasty के गौतमीपुत्र सतकर्णी ने इनको हराया और फाइनली कंप्लीटली जो है इस साका को हराया किसने? चंद्रगुप्त दो जो थे, चंद्रगुप्त द्वितीय जो थे गुप्त एम्पायर के, उन्होंने फोर्थ सेंचुरी एडी में इनको पूरी तरह हरा दिया। ये सब मैंने आपको इसलिए पढ़ाया क्योंकि मैंने आपको रुद्रदमन वन पढ़ाना था। अब समझ में आएगा आपको रुद्रदमन वन। देखिए साक रूलर था वेस्टर्न सत्रप डायनेस्टी या सत्रप डायनेस्टी का, मैंने आपको पढ़ाया ना गुजरात राजस्थान वाले एरिया में गिरनार के हिल पे, तब किसकी इंस्क्रिप्शन आएगी? वेस्टर्न सत्रप की इंस्क्रिप्शन आएगी जो रुद्रदमन वन ने लिखवाई थी। He was the grandson of the king Kastana. इसी डायनेस्टी में ऊपर एक किंग कस्ताना था, उसका ये पोता था। रुद्रदमन वन जो था उसने क्या किया था पहले तो in the decline of Satavahana empire, इसका बहुत बड़ा रोल है, लेकिन बाद में आपको बताऊंगा क्या होता है। रुद्रदमन वन इसने क्या किया था, सातवाहन को हराया था, लेकिन बाद में जब इसके नीचे की डायनेस्टी आती है तो जो गौतमी पुत्र सतकर्णी है सातवाहन का, वो इनको हरा देता है। चलता है ये, कोई बात नहीं। रुद्रदमन वन जो था आपका ग्रेट सत्रप अपने आप को बोलता था और किंग जो था उसने पूरे जो है वेस्टर्न डायरेक्शन में अपने आप को स्ट्रांग किया। इसकी जो विक्ट्री है सातवाहन को के ऊपर आपको पढ़नी पड़ेगी। पहले तो देखिए इसने मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप एस्टैब्लिश किया सातवाहनाज के साथ, और जो सातवाहन का एक राजा था वो वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी है ना, जो कि गौतमी पुत्र सतकर्णी का यंगर सन था, है ना। अच्छा, यहाँ पे दोनों तरफ लड़ाइयाँ हो रही हैं, ठीक है, गौतमी पुत्र सतकर्णी और वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी, आपको जो है अलग अलग याद रखिए, सॉरी। रुद्रदमन वन को वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी के साथ क्या संबंध थे ये सुनिए।
गौतमी पुत्र सतकर्णी का यंगर सन था वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी। वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी के साथ सातवाहन, ये जो सॉरी जो आपका साक रूलर है वेस्टर्न सत्रप का, रुद्रदमन वन, उसने अपनी बेटी की शादी जो है वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी के साथ कर दी, प्रिंस के साथ कर दी, और डॉरी में जो है अपरंता नाम का एक जगह उसको गिफ्ट कर दिया। लेकिन ये मैट्रिमोनियल अलायंस होने के बावजूद दोनों के बीच में लड़ाइयाँ होती रहती थी, लड़ाइयाँ लगातार होती रहती थी। और ये कहा जाता है कि उन्होंने सातवाहन को रुद्रदमन वन ने हरा दिया था और उस टाइम पे सातवाहन को दबा दिया था और प्रोबेबली हराया था, सबको छोड़, सबको मार दिया, लेकिन वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी को छोड़ दिया क्योंकि वो उसका दामाद था। ये चीज़ का उल्लेख आपको जूनागढ़ का रॉक इंस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जो कि आपके रुद्रदमन वन ने करवाया था। तो उसको हराया, चूंकि वो तो आपके डेक्कन के रूलर थे, तो पूना, नासिक, अमरावती, पूना, नासिक सब मिल गया। और सातवाहन कहाँ सिमट गए? एकदम साउथ डेक्कन में, और जो उनका ओरिजिनल बेस था और अमरावती तक वो सिमट गए, आपका जो कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का एरिया है वहाँ तक सिमट गए ये लोग। कौन? सातवाहन। क्यों? क्योंकि इनको रुद्रदमन वन ने हरा दिया बुरे तरीके से। इसकी Art & Culture में भी एक बहुत अच्छा क्रेडिट है। जूनागढ़ में जो संस्कृत का इंस्क्रिप्शन है जो 150 एडी में मैंने आपको पढ़ाया था, उसमें बोला गया है कि रुद्रदमन वन ने कल्चर और आर्ट को सपोर्ट किया, संस्कृत के लिटरेचर को सपोर्ट किया। इनफैक्ट जो इंस्क्रिप्शन है वो भी संस्कृत में है। और इसने एक डैम का रिपेयर किया था जो आपको याद रखना है। इस डैम को बनवाया था मौर्यंस ने। मौर्यंस तो इसके पहले आए थे, तो मौर्यंस ने इस डैम को देखिए जूनागढ़ में बनवाया था और उसकी जो रिपेरेशन वर्क की थी ये रुद्रदमन वन ने की थी, है ना। और ही in fact repaired the embankments of the lake Sudarshan. Lake Sudarshan जो है मौर्यंस ने बनवाया था अपने फ्लड को चेक करने के लिए। उनका प्रोविंस था ना मौर्यन का ये गुजरात जूनागढ़, तो उन्होंने मौर्यन ने लेक सुदर्शन बनवाया था, उसकी एम्बैंकमेंट को रिपेयर वगैरह जो है इसने रुद्रदमन वन ने करवाया था। अब खात्मा कैसे होता है वेस्टर्न सत्रप का वो सुनिए। इसी डायनेस्टी में फोर्थ सेंचुरी एडी में रुद्र सिम्हा थ्री आते हैं। रुद्र सिम्हा थ्री जो थे वही वेस्टर्न सत्रप के लास्ट रूलर थे, वहीं पे फिनिश हो जाता है वेस्टर्न सत्रप जो है। फाइनली चंद्रगुप्त दो जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, उन्होंने पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया वेस्टर्न सत्रप को। उन्होंने बोला कि साक जो है हमारे <laughs> दुश्मन है, तो वो साक किलर थे, है ना। तो रुद्र सिम्हा क्या था, इंडो स्काइथियन ही था ना, सात साक वाले ही डायनेस्टी से बिलोंग करता है। इसी तरह जो है चंद्रगुप्त दो के कारण ये पूरा जो है इंडिया में वहाँ पे उस टाइम पे इंडो स्काइथियन जो वेस्टर्न सत्रप वाले थे वो फिनिश हो जाते हैं। Completely ends the rule of the Sakas on the Indian subcontinent. An inscription of the victorious Gupta king Chandragupta two का वहाँ पे इंस्क्रिप्शन भी मिलता है। कहाँ पे? सांची का जो इंस्क्रिप्शन है चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त टू का, उसमें ये चीज़ मेंशन की गई है गेटवे वगैरह की कि हमने जो है रुद्र सिम्हा थ्री को हरा के, रुद्र सिम्हा थ्री को हरा के इंडियन सब कॉन्टिनेंट से जो है इंडो स्काइथियंस थे उनको फिनिश कर दिया। स्काइथियन के लोग बहुत बुरा मानते थे क्योंकि ये लोग ट्राइबल्स थे, नोमैडिक थे ना, तो थोड़ा अलग कल्चर था। तो अब जो है आपको रुद्रदमन वन के नाम पे पूरी जो है स्टोरी समझ में आ गई होगी कि कैसे कैसे माइग्रेशन हुआ था इंडिया में पहले और कहाँ कहाँ कौन सी लड़ाइयाँ हुई थी, है ना। तो इससे पता चलता है जब आप रुद्रदमन वन का देखते हो कि गुप्त एम्पायर वगैरह का, मौर्यन एम्पायर वगैरह का वहाँ पे मेंशन है, तो ये पता चलता है कि इसलिए इंपॉर्टेंट है, रुद्र दमन वन के इंस्क्रिप्शन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि उसको पढ़ने पे आपको ये पता चलता है कि मौर्यन एम्पायर का एक्सटेंट उस एरिया में भी था, वहाँ तक उसको लोग जानते थे, फार वेस्ट तक था, गुजरात तक था। और ये भी बताता है कि आपके मौर्यन एम्पायर के बाद का है ना, मैंने आपको पढ़ाया कि इंडो स्काइथियन तो काफ़ी बाद के हैं, ये वाला खास करके रुद्र दमन। तो आपका जो चंद्रगुप्त वगैरह का प्रभाव था, देखिए मैंने जो अभी आपको चंद्रगुप्त टू पढ़ाया वो गुप्त एम्पायर का पढ़ाया, कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य की बात हो रही है, चंद्रगुप्त टू तो बाद में आए, उन्होंने एडी में 400 एडी के आसपास हराया था इंडो स्काइथियन को। उस बीच में जब इंडो स्काइथियन रूल कर रहे थे और रुद्र दमन वन ने अपना इंस्क्रिप्शन लिखा था, तो उस पर उन्होंने जिस चंद्रगुप्त का मेंशन किया था वो तो आपके चंद्रगुप्त मौर्य थे। तो ये पता चलता है कि 400 साल बाद भी अपने डेथ के चंद्रगुप्त मौर्य को इस पूरे कॉन्टिनेंट में, सब कॉन्टिनेंट में हर कोई जानता था, कंट्री में जानता था, तभी तो उसके नाम पे इंस्क्रिप्शन है। दूसरा है, ये सारे आपने पढ़ लिया अपने सोर्स, एक लिटरेरी वर्क है, वो है मुद्रा राक्षस। ये मुद्रा राक्षस जो है विशाख दत्त ने लिखा था। ये काफ़ी बाद देखिए गुप्त पीरियड में लिखा गया था विशाख दत्त द्वारा मुद्रा राक्षस, और इसमें उस टाइम पे नहीं लिखा गया था, ठीक है। विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस गुप्त पीरियड में लिखी है, फोर्थ सेंचुरी एडी के आसपास लिखी है। इसमें जो है मुद्रा राक्षस किसको बोल रहे हैं, चंद्रगुप्त मौर्य का जो एक्सेशन हुआ था थ्रोन पे, थ्रोन पे तो उसमें काफ़ी छल कपट करके लड़ाई लड़के लड़ाई लड़के धननंद को हराया गया था, और इस तरह से चंद्रगुप्त मौर्य जो है वहाँ पे राजा बने थे। और उसकी मदद की थी किसने, चाणक्य ने, जिसको कि कौटिल्य भी बोलते हैं, बड़े अच्छे पंडित थे, एडवाइजर थे। तो उसी के सारी जो है कहानी को कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है गद्दी पे कैसे बैठा धननंद को हटा के, और चाणक्य या कौटिल्य ने कैसे कैसे मदद की, क्या क्या ट्रिक्स लगाए, ये ट्रिक्स जो है आपके मुद्रा राक्षस नाम की जो किताब है, एक ड्रामा किताब है वो, वो विशाख दत्त द्वारा लिखी गई थी गुप्त पीरियड में फोर्थ सेंचुरी एडी में, उसमें मेंशन किया हुआ। तो आपको थोड़ा बहुत जो मौर्य डायनेस्टी का इन्फॉर्मेशन है यहाँ से भी मिलेगा। तो इस तरह से जब ये कहानियाँ जो आपकी मुद्रा राक्षस वगैरह की कहानियाँ बाद बाद में बाद बाद में चल रही हैं चार सौ साल पाँच सौ साल बाद, तो इससे जो कहानियाँ बनी, जो नाटक बने, तो आपके सोसाइटी में ओरल ट्रेडिशन में भी चले गए, लोगों की बोली में भी ये कहानियाँ बोली जाने लगी। तो अभी तक तो आपने लिटरेरी पढ़ा, एपीग्राफ पढ़ा, आर्कियोलॉजिकल पढ़ा, या बाहर के फिलोसफर वगैरह, बाहर के हिस्टोरियन और ज्योग्राफिकर की बातें सुनी, ज्योग्राफर की बातें सुनी, लेकिन कुछ कहानियाँ जो हैं आपकी फोक कहानियाँ भी बन जाएंगी, ओरल ट्रेडिशन में भी आ जाएंगी। तो ये जो ओरल ट्रेडिशन है वो भी एक्सेप्ट किए जाते हैं कि हाँ ये भी एक वैलिड एडिशनल सोर्स है हमारे हिस्ट्री के इस पीरियड के। ऐसे हैं हमारे सोर्स। इसी के साथ जो है हमारा सोर्स वाला टॉपिक फिनिश होता है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक चलेंगे 4.1 rise of Magadha under the Haryanka dynasty. एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये जो विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस लिखी थी वो उन्होंने संस्कृत में लिखी थी, एक बात याद रखिएगा। और साथ ही साथ उनकी दूसरी जो एक है, उनका दूसरा जो प्ले है संस्कृत में, उसका नाम है देवी चंद्रगुप्त। दो ही किताबें जो हैं आपके विशाख दत्त की, मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्त हमें पता है, दोनों संस्कृत में लिखी गई थी, दोनों जो है नाटक है, प्ले है, ड्रामा है। खैर अब आपका सारा कुछ पहले वाला डिस्कशन हो गया, यहाँ से आपकी हिस्ट्री जो है इस लेक्चर के, इस डिस्कशन के बाद मेरे हिसाब से बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। अब पढ़ते हैं 4.1 में, अब चले आइए मगध पे कि मगध का राइज कैसे होता है, और सबसे पहले उसमें जो हर्यंक डायनेस्टी आती है उसके बारे में पढ़ेंगे।
सबसे पहले ये जानिए कि मैंने आपको जब पिछले लेक्चर्स में 16 महाजनपद पढ़ाए थे तो उसमें एक मैंने आपको बनारस के साइड में काशी वाला पढ़ाया था। काशी जो महाजनपद था वो इनिशियली बहुत पावरफुल था, ठीक है। तब मगध बहुत पावरफुल नहीं था, शुरू में काशी बहुत पावरफुल था, लेकिन however Kosala became dominant later. पहले काशी पावरफुल बहुत ज़्यादा, फिर कौशल हो गया बहुत पावरफुल। अब इसकी मैपिंग दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि मैंने तो आपको पहले कराया हुआ है, देखेंगे क्या एक बार। अच्छा चलिए पहले ये चारों सुन लेते हैं। फिर फिर क्या होता है कि पहले काशी पावरफुल, फिर आपका कौशल पावरफुल, बाद में जो है पावर का स्ट्रगल होता है, एक तरफ कौशल, ठीक है, एक तरफ मगध, मगध जहाँ की मतलब राजगीर बिहार वाला, एक वृज्जी है ना, वृज्जी ये आपके वैशाली वाले, लिच्छवी वाले, और एक अवंती मतलब कि मध्य प्रदेश में उज्जैन वाला। ये चारों आपस में लड़ते हैं और इसमें जीतता कौन है, डोमिनेंट कौन होता है, जो महाजनपद होता है वो है आपका Magadh emerge as a dominant महाजनपद। और उसी ने जो है इंडिया में अपना फर्स्ट एम्पायर किसी ने इस्टेब्लिश किया, एम्पायर इस्टेब्लिश किया, तो वो मगध महाजनपद था, है ना। देखिए फर्स्ट यहाँ पे बात आती है कि first known ruler of the Magadha was Bimbisara of the Haryanka dynasty. यहाँ इन्होंने तमिलनाडु ने अच्छा किया। आपके कई बार एग्जाम में आएगा कि who was the founder of the Haryanka dynasty, तो अगर ऑप्शन में बिंबिसार है और कोई दूसरा ऑप्शन ऐसा नहीं है जो कि कंफ्यूजन वाला, तो आप, आप तो बिंबिसार कर दोगे। लेकिन ऑप्शन में अगर एक ऐसा नाम हो जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ तो फिर आप उसको मार्क करोगे। फर्स्ट रूलर जो था, जो नोन था तमिलनाडु के हिसाब से ये कहना है हर्यंक डायनेस्टी का, वो आपका बिंबिसार था। इसी के बेटे अजातशत्रु हुए थे। तो चलिए थोड़ा सा जो है विकिपीडिया से एक जनरल इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं हर्यंक डायनेस्टी के बारे में। मैंने आपको बोला था कि इनकी फाइट जो हुई थी अवंती से हुई थी, उसके अलावा बाकी कौशल वगैरह से भी हुई थी। तो आप खुद देखिए, उज्जैन या अवंती पे इनका कब्जा हो जाएगा, विदिशा भी वहीं पे है मध्य प्रदेश में, तो वहाँ कब्जा हो जाएगा। चूँकि इन्होंने आपके काशी वाले को भी हरा दिया तो वाराणसी पे भी कब्जा हो जाएगा, श्रावस्ती पे भी कब्जा हो जाएगा, ये देखिए बाकी मतलब कौशल और कौशाम्बी पे भी कब्जा हो जाएगा। चूँकि ये इनका कैपिटल राजगीर है, पहले तो यहाँ स्टार में राजगृह दिखाया है, बाद में इनका कैपिटल पाटलिपुत्र हो जाता है जो कि अभी पटना है, तो वो भी इनके अंदर आ जाता है। फिर उसी के आसपास देखिए भागलपुर के एरिया में चंपा डायनेस्टी थी, उस पर भी कब्जा कर लेते हैं। साथ ही साथ वृज्जी वैशाली जो था उस पर भी कब्जा कर लेते हैं। तो इनका जो मैप बनेगा ऐसा बनेगा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड वगैरह वाला जो एरिया है ये इसमें ये लोग रूल करेंगे। ये जो था आपका सिक्स्थ से फोर्थ सेंचुरी में जो आपके आपका हर्यंक डायनेस्टी था, सबसे पहले मौर्यन की बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें हर्यंक डायनेस्टी जो है फिफ्थ सेंचुरी बीसी में है ना। उसके बाद बाद में इसी एरिया में शिशुनाग डायनेस्टी आती है, उसको भी मैं अलग से पढ़ाऊंगा, वो अर्ली फोर्थ सेंचुरी बीसी से उसकी शुरुआत होती है। लेकिन फिफ्थ सेंचुरी बीसी में यहाँ पे कौन आया था, हर्यंक डायनेस्टी आया था। और हर्यंक डायनेस्टी के जो बिंबिसार अजातशत्रु थे, ये गौतम बुद्ध के कंटेम्प्रेरी थे, उनसे दोनों मिले थे, ठीक है। कोर रीजन आप समझ गए। अच्छा एक बात, मैंने आपको हर्यंक बोला, शिशुनाग बोला, ये सारे जो हैं, ये सारे चूंकि इनका सेंटर राजगीर या पटना पाटलिपुत्र में है, तो ये एरिया जो है यहाँ पे मागधी बोली जाती है, तो इसको मगध एरिया बोलते हैं। तो ये पूरी डायनेस्टी को अलग अलग डायनेस्टी चेंज होगी, लेकिन हम इसको जो है मगधन एम्पायर में ही काउंट करेंगे, मगधन एम्पायर में ही काउंट करेंगे अलग अलग डायनेस्टी।
अच्छा, जब आप विकिपीडिया पढ़ेंगे और कई अलग बुक्स रेफर करेंगे, ऐसे नॉर्मली हम मानते हैं कि हर्यंक डायनेस्टी जो था पहला रूलिंग डायनेस्टी या एम्पायर बनाने वाला था मगध का। एम्पायर बनाने वाला तो पहला था, लेकिन क्या रूलिंग डायनेस्टी भी पहले थी? नहीं, ये एक, एक एपिक्स में है, एक माइथोलॉजिकल डायनेस्टी की बात होती है, उसका नाम होता है, देखिए, बृहदर्थ, बृहदर्थ डायनेस्टी है ना, बृहदर्थ डायनेस्टी। जब आप बिहार वगैरह की तैयारी करेंगे बीपीएससी के तो वहाँ आपको ये पढ़ाया जाएगा, ठीक है। बृहदर्थ, बृहदर्थ बोलिए, हाँ, बृहदर्थ डायनेस्टी जो थी वो सबसे पहले आती है, लेकिन वो एम्पायर बिल्डिंग वगैरह नहीं करते हैं। उसी प्लेस में मगध में फिर जो है हर्यंक डायनेस्टी आती है, जो कि सेकेंड रूलिंग डायनेस्टी और फर्स्ट एम्पायर मेकिंग डायनेस्टी होती है एंशिएंट इंडिया में। इनका कैपिटल जो था हर्यंक का राजगीर में था, राजगृह में था। बाद में ये अपने कैपिटल को शिफ्ट करके पाटलिपुत्र ले जाते हैं। तो आपको यहाँ पे तमिलनाडु में नहीं मिलेगा, लेकिन आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि ये पाटलिपुत्र में इनकी जो है कैपिटल को कौन लेकर गया था। तो ये जो आपके हर्यंक डायनेस्टी थी उसमें उदयन नाम के जो राजा थे, उदयन, उन्होंने पाटलिपुत्र में शिफ्ट किया था राजगीर से कैपिटल को। इसमें आप बाद में एक और बात है कि यहाँ पे बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो आपका महावंश है श्रीलंका वाला, उसमें ये लिखा हुआ है कि बिंबिसार को उसके फादर भट्टिया ने एज पंद्रह के में किंग बनाया था, ठीक है। तो अगर आप फाउंडर की बात करें, अगर ऑप्शन में भट्टिया दिया हुआ तो आप भट्टिया मार्क करोगे, अदरवाइज नहीं दिया हुआ है तो आप जो है बिंबिसार को मार्क करोगे। लेकिन मोस्ट नोन जो शुरुआत है वो जो है बिंबिसार से ही होती है, भट्टिया का नाम जनरली कोई नहीं जानता। इसके बाद क्या होता है कि इस डायनेस्टी के बाद इसी प्लेस में शिशुनाग डायनेस्टी आती है, जो कि मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगा। Bimbisara of the Haryanka dynasty जो वो जो थे फर्स्ट नोन रूलर थे, बाकी भट्टिया भी मैंने आपको बता दिया। इन्होंने अपना टेरिटरी जो है मगधन एम्पायर का कैसे एक्सटेंड किया देखिए, कंक्वेस्ट भी किया, लड़ाइयाँ भी की और मैट्रिमोनियल अलायंस भी किया, शादियाँ भी की। कैसे? उन्होंने अपनी बहन की शादी कर दी। कौशल जो किंगडम दिखाया मैंने आपको महाजनपद, कौशल का रूलर था प्रसेनजीत। ये जो कौशल का रूलर प्रसेनजीत था उससे अपनी शादी कर दी इन्होंने अपनी बेटी की। गलत लिखा हुआ है, ठीक है, इसको मैंने भी पढ़ा तो मुझे एक बार रियलाइज़ नहीं हुआ, सॉरी, <laughs> उल्टा लिखा हुआ है। प्रसेनजीत जो था, प्रसेनजीत जो था उसकी बहन थी एक, बहन का नाम था कौशला देवी। कौशला देवी बहन का नाम था, ठीक है, गलत लिखा हुआ है, ठीक है, सुधार कर लीजिए, फिर से बोल रहा हूँ मैं। जो कौशल का रूलर था प्रसेनजीत, उसकी बहन का नाम था कौशला देवी, क्योंकि वो कौशल राजवंश से बिलोंग करती थी ना। तो आपका जो ये है बिंबिसार, उसकी शादी हो जाती है कौशला देवी से। तो वो शादी हो जाती है तो उसके दहेज में आपको पता ही है कौशल का रूल जो था वहाँ पे काशी के एरिया में भी था। तो डॉरी में आपके बिंबिसार को कौशल देवी से शादी करने के कारण, प्रसेनजीत की बहन से शादी के करने के कारण डॉरी में काशी मिल जाती है, ठीक है। इसके अलावा ये जो प्रसेनजीत है एक और शादी करता है, ये शादी करता है चिल्लाना से। चिल्लाना कौन है? चिल्लाना लिच्छवी प्रिंसेस है। लिच्छवी कहाँ थे? वैशाली में थे, बिहार में। आपको बार बार बताया गंगा के ऊपर वाले हिस्से में वैशाली थी, वहाँ लिच्छवी रूल करते थे। उन लिच्छवी की जो एक प्रिंसेस थी उसका नाम था चिल्लाना।
वहीं पे लिच्छवी प्रिंसेस से इसकी शादी होता थी जिसका नाम चेलाना, और चेलाना ऐसे बात करें तो डॉटर थी चेतक नाम का, एक चेटक नाम का प्रिंस था यहाँ पे, चेतक नाम का राजा था लिच्छवी का, उसकी डॉटर थी, उससे उसकी शादी हो जाती है। ये दो हो गए। इसके अलावा एक मादरा, देख रहे हैं, मादरा की प्रिंसेस से भी शादी होती है। मादरा कहाँ है? अभी जो आपके पाकिस्तान में सियालकोट है वहीं पे मादरा किंगडम था, वहाँ की प्रिंसेस से भी शादी होती है। तो देख रहे हैं ये जो तीन शादियाँ हैं, एक तरफ तो कौशल से इन्होंने काशी ले लिया, कैसे? प्रसेनजीत की बहन के साथ शादी करके। दूसरा इन्होंने लिच्छवी से कुछ ज़मीन कैसे ले ली वैशाली वालों से, कि वहाँ पे जो चेतक था उसकी जो बेटी थी चिल्लाना, उससे शादी करके। फिर बाद में थोड़ा बहुत जो है दहेज वगैरह में इनको बहुत कुछ मिला वहाँ से, मादरा से भी मिला जो कि सियालकोट है पाकिस्तान में भी। तो इस तरह से इनको काफ़ी धन वगैरह प्राप्ति हुई, ज़मीन वगैरह की प्राप्ति हुई, और इस तरह से उन पे मतलब लड़ाइयाँ भी ख़त्म हुई, फ्रेंडली रिलेशन मेंटेन हुए। तो इस तरह से उन्होंने फ्रेंडली रिलेशन जो है मेंटेन किया, और बाद में उन्होंने फ्रेंडली रिलेशन जो है अपना अवंती या उज्जैनी के साथ भी मेंटेन किया। लेकिन मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट भी किया, पहले मैंने बताया था। तो जो अंग था बिहार में, भागलपुर का एरिया वगैरह जो था अंग था, वहाँ पे उन्होंने लड़ाई के लड़ाई करके ज़मीन छीनी थी। तो इस तरह से मगध जो है पावरफुल और प्रोमिनेंट पावर बन जाता है। बिंबिसार के टाइम पे बिंबिसार ने सारे रिलीजन के सेक्ट के लीडर्स को देखिए पनाह दी थी। इनफैक्ट वो गौतम बुद्ध, महावीर सबको पनाह देते थे, और बुद्ध से उनकी जो है एक बार बातचीत हुई थी, उसकी तो इमेज के ही साथ मैंने इस लेक्चर की शुरुआत की थी। बिंबिसार के बेटे होते हैं अजातशत्रु, है ना। अजातशत्रु बड़े बदमाश थे, उन्होंने सबसे पहले अपने फादर को ही मार दिया और आगे अपने थ्रोन पे। अब ये बीच में डिबेट भी होता है, किया था कि नहीं किया था वो आपको नहीं जानना है। तो अब सुनिए, जैसे ही अजातशत्रु को मारा, तो सॉरी अजातशत्रु ने जैसे ही बिंबिसार को मारा, तो इस बात से प्रसेनजीत जो है नाराज़ हो गया, है ना। प्रसेनजीत नाराज़ हो गया कि तुमने मतलब मेरी बहन के मतलब मेरे एक तरह से जीजा जी को मार दिया, ठीक है, जीजा जी को मार दिया। तो किंग प्रसेनजीत जो है नाराज़ होके जो डॉरी में उसने बिंबिसार को काशी दी थी वो उसने छीन ली, है ना। बिंबिसार को डॉरी में काशी दी थी वो उसने छीन ली। अब इससे क्या होता है कि डॉरी में काशी छीन ली और कई गहने जेवर भी थे आपके कौशल देवी के, वो सारे भी छीनने लगा। तो अजातशत्रु बोलता है कि ये क्या बदमाशी कर रहे हो मामा जी। तो मामा जी से लड़ाई हो गई, तो मगध और कौशल की लड़ाई हो गई, और ये जो है बहुत लंबी लड़ाई चली, बहुत लंबी लड़ाई चली, और लास्ट में प्रसेनजीत हार जाता है, गद्दी से हटा दिया जाता है, और राजगीर में जो है प्रसेनजीत की डेथ हो जाती है, मार दिया जाता है, जो भी है। इस तरह से प्रसेनजीत हार जाता है और आपका जो कौशल एम्पायर हुआ वो भी मगध में आ जाता है। और उस टाइम पे राजगीर ही आपका मगध एम्पायर का कैपिटल था, वहीं पे प्रसेनजीत की मृत्यु हुई थी। देख रहे हैं ना, Kosala was then annex to Magadha. Ajatashatru ने और भी बैटल लड़े थे, लड़ाइयाँ करता रहता था। वैशाली के जो लिच्छवी थे, जिसे के पिताजी ने चेतक की बेटी से चेत चेलाना से शादी की थी, लिच्छवी पे भी अटैक करता है और इनफैक्ट उसके लिए पूछता है गौतम बुद्ध को लेटर लिख के कि आप मतलब संदेश भेज के कि आप बताइए कि लिच्छवी पे कैसे कब्जा किया जाए। तो गौतम बुद्ध जो है कुछ ज्ञान वगैरह उसको देते हैं, वही ज्ञान जो है बाद में संघ को एक तरह से कंट्रोल करने का तरीका भी बन जाता है। तो वो जो है डिफीट किया उसने लिच्छवीज को भी, वैशाली के लिच्छवी को उसने बड़े लंबे टाइम लड़ाई लड़के हराया था। वे लिच्छवी एक सम एक तरफ कई सारे थे और ये अकेले उसने हराया था, और साथ ही साथ मल्लाज को भी हराया था। तो मल्लाज कौन थे?
ये मल्ल मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था। देखिए इसका कैपिटल आप पावा भी बोल सकते हैं और इसका कैपिटल कहीं देखिए कौसावती भी बोलते हैं। तो ये जो मल्ल था कहाँ पे था पहले, देखिए ये पहले तो गण संघ था और ये वन ऑफ द सिक्सटीन महाजनपद था। जो कि मैप दिखाया था तो थोड़ा वो नॉर्थ में पड़ता है तो क्लियर नहीं हुआ होगा आपको, है ना। ये देखिए गैंजेटिक प्लेन में कौशल और विदेह जो बताया था, कौशल हो गया आपके उत्तर प्रदेश में, विदेह बिहार के नॉर्थ में, उन दोनों के बीच में सिचुएटेड था। महाभारत में ये भी बोला जाता है कि मल्ल ने पांडव को हराया था, उसमें इतना ही जानना था, ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। तो देख रहे हो कौशल पे भी कब्जा कर लिया, लिच्छवी पे भी कब्जा कर लिया, उसके फादर ने मैट्रिमोनियल अलायंस से किया था, इसने लड़ाई करके कर ली, और साथ ही साथ जो मल्ल थे विदेह और कौशल के बीच में उन पे भी कब्जा कर लिया। अजात शत्रु भी बुद्ध से मिला था अपने लाइफ टाइम में, और अजात शत्रु की जो देखिए मृत्यु हुई 461 बीसी में हो गई, और हैड बिकम उस टाइम पे मगध जो है स्ट्रॉन्गेस्ट पावर ऑलरेडी बन चुका था, है ना। फिर क्या होता है कि इसके बाद हर्यंक डायनेस्टी के बाद शिशुनाग डायनेस्टी आती है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि शिशुनाग जो थे वाइसराय थे बनारस में, किसके, आपके हर्यंक डायनेस्टी वाले ही, और वो विद्रोह कर देते हैं और जो लास्ट हर्यंक किंग था उसको वो लोग जो है हटा देते हैं, डिपोज कर देते हैं, और शिशुनाग वहाँ पे बैठ जाता है। शिशुनाग जो है ruled for 50 years before the throne was usurped by Mahapadmananda. जो अपना गलत करता है उसके साथ भी गलत होता है। शिशुनाग वालों ने धोखा देके, ये वाइसराय थे बनारस में इनके, किनके, हर्यंक वालों के, शिशुनाग जो है धोखा देके हर्यंक डायनेस्टी का जो लास्ट किंग था उसको डिपोज करके गद्दी पे बैठ जाते हैं। शिशुनाग तो बैठता है, ठीक है, बाद में ओनली फिफ्टी ईयर्स के बाद महापद्मनंदा आता है, वो धोखा देता है। ये एक ब्राह्मण किंग है, ये पहले वाले क्षत्रिय किंग थे, एक ब्राह्मण किंग है, और धोखा देता है महापद्मनंद और वहाँ पे कब्जा कर लेता है, और वो जो है मगध की डायनेस्टी ले लेता है, रूलिंग ले लेता है। तो वहाँ बहुत छोटा सा दिया हुआ था, थोड़ा हम शिशुनाग डायनेस्टी को ठीक से देख लेते हैं। मैप वही बनेगा, मैप वही बनेगा मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार वाला। तो आपको अभी तक मैंने दो रूलिंग डायनेस्टी बना दी, बता दी, एक तो बृहद्रथ वाला था, दूसरा मैंने आपको बताया हर्यंक, ये तीसरा हुआ है ना, तीसरा रूलिंग डायने-, रूलिंग डायनेस्टी हो गया ये मगध का एंशिएंट इंडिया में। ये देखिए शिशुनाग पहले जो था इसका फाउंडर था डायनेस्टी का, शिशुनाग का शिशुनाग ही था। इनिशियली वो एक अमत्य था। अमत्य मतलब उस टाइम पे क्या होता है, मिनिस्टर होते हैं। आपने बाहुबली देखी होगी तो आपने सुना होगा अमत्या ये करो, अमत्या मतलब मिनिस्टर होता है एंशिएंट इंडिया में। ये लोग इसके हर्यंक डायनेस्टी के देखिए क्या थे, उन्हीं के ये थे अमत्या मिनिस्टर थे, है ना, गवर्नर थे। 421 बीसी में ये लोग जो है रिबेलियन कर देते हैं। इनका भी जो कैपिटल था पहले राजगीर में था, बाद में इन्होंने शिफ्ट करके पाटलिपुत्र में किया था, जो कि अभी पटना है। और वो शिफ्टिंग हुई थी, अगर शिशुनाग डायनेस्टी की बात करें तो उसमें एक काकवर्णा था, काकवर्णा के टाइम पे वो शिफ्टिंग हुई थी। काकवर्णा के बाद वहां पे उसके 10 बच्चे थे, हिज टेन सन्स, उन्होंने थ्रोन लिया, है ना। According to tradition Kakavarna was succeeded by his ten sons, है ना। और लास्ट में जो डायनेस्टी है उसको पे कौन हड़प लेता है, नंद एम्पायर का महापद्मा नंद, 345 बीसी अराउंड। आपको नाम याद रखने हैं, शिशुनाग हो गया, ठीक है, उसके बाद कालशोक आया, ठीक है, उसके बाद आपके जो नाम याद रखना है थोड़ा बहुत नंदीवर्धन और ये देखिए महानंदी, ये सारे इंपॉर्टेंट नाम नहीं है आपको। कालशोक और शिशुनाग ये पता होना चाहिए।
मैंने यहाँ पे कालाशोक को इंपॉर्टेंट क्यों बोला, जो कि शिशुनाग के बाद आया था? मैंने आपको पहले बताया था ना सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल। देखिए सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुआ था ये वैशाली में हुआ था 383 बीसी में। गौतम बुद्ध के पहला जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था 483 बीसी में, सेकंड वाला 383 बीसी में। और उस टाइम पे ही देखिए ये करवाया था कालाशोक ने, ठीक है। कालाशोक को ही हम लोग काकवर्ण भी बोल रहे हैं, जिसने कि पटना में ट्रांसफर किया था पाटलिपुत्र में कैपिटल। तो दो इसके एरा में देखिए दो काम इंपॉर्टेंट हुए। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल कालाशोक या काकवर्णन ने कराया, साथ ही साथ राजगीर से पाटलिपुत्र कैपिटल शिफ्ट भी काकवर्ण या कालाशोक ने कराया था। तो ये इसको याद रखिएगा। पुराण की बात माने तो जो लास्ट शिशुनाग मतलब वंश का जो किंग बना वो देखिए ये था महानंदीन। जो दस बेटे थे उसमें से जो दसवां बेटा था वो महानंदीन था। महानंदीन को देखिए मार दिया किसने? बोलते हैं कि शूद्र की वाइफ से एक मतलब इलेजिटिमेट सन था किसी ब्राह्मण का, महापद्मनंदा जिसको जान रहे हैं। तो यहाँ पे डिबेट है, एनीवे महापद्मनंद जो थे ब्राह्मण रूलर थे, इतना जानिए। उन्होंने क्या किया कि महानंदीन को देखिए धोखे से मार दिया, ठीक है। उसी तरह से महापद्मनंद जो है गद्दी हड़प लेते हैं। जिस तरह से शिशुनाग ने हड़पा था हर्यंक से, तो उनके साथ भी यही होता है। अच्छा, यहाँ पे आपका ये भी मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि आपने ये नहीं बताया कि जो हर्यंक डायनेस्टी था उसका लास्ट रूलर कौन था जिसको कि शिशुनाग वालों ने डिस्प्लेस किया, डिपोज किया। देखिए पूरा नहीं पता चलता है ठीक से, बस आप इतना जान लीजिए कि बिंबिसार के बाद अजातशत्रु आए थे और अजातशत्रु के बाद आप पूरा नाम याद रखना उदयन, इन्होंने भी राजगीर से जो है पाटलिपुत्र कैपिटल शिफ्ट किया था। उसके बाद जो है कुछ अनिरुद्ध मुंडा ये सब आते हैं। लास्ट में एक इंपॉर्टेंट नाग दशक आते हैं। इसमें से किसको लास्ट में किसने डिपोज किया, डिपोज किया किसने वो तो पता है, चलिए शिशुनाग वालों ने किया था, लेकिन हर्यंक डायनेस्टी का वो कौन सा लास्ट रूलर था जिसको डिपोज, डिपोज किया गया था ये नहीं पता चला है। 413 बीसी के अराउंड जो है डिपोज कर दिया गया, लेकिन किसने किया मतलब वो तो पता है, शिशुनाग डायनेस्टी ने किया, लेकिन किसको किया वो ठीक से नहीं पता है, तो इस पर जो है हम लोग नॉलेज नहीं लेंगे। नंदा डायनेस्टी पढ़ाऊँ उसके पहले जो आप इनका मैप देख लीजिए कि इनका जो एक्सटेंट क्या था। देखिए पिछले वाले का एक्सटेंट मैंने आपको बताया था तो देखा था आपने, इससे थोड़ा छोटा नहीं था। आप ये नंद डायनेस्टी का देखो थोड़ा उड़ीसा जा रहा है, है ना, बंगाल पूरा जा रहा है, नॉर्थ में भी थोड़ा बढ़ गया, आप देखो थोड़ा इधर भी बढ़ गया ना, यहाँ तक आ गया, भरूच तक आ गया गुजरात के, और नीचे देखो थोड़ा बहुत उसके नीचे भी जा रहा है, कहाँ जा रहा है, थोड़ा साउथ में जा रहा है, ये देखिए है ना, ये पूरा एरिया जो है नंद डायनेस्टी का था, तो थोड़ा बढ़ गया। तो आप एरिया देख रहे हैं बढ़ गया पहले वालों से, मगध वालों से। तो एम्पायर बिल्डिंग की स्टार्ट तो की थी, ठीक है, आपके हर्यंक डायनेस्टी ने, लेकिन उसको बहुत आगे बढ़ाया किसी ने तो नंद डायनेस्टी ने बढ़ाया था। ये फर्स्ट एम्पायर बिल्डर्स इसीलिए बोले जाते हैं, ठीक है। फर्स्ट एम्पायर बिल्डर्स कौन बोले जाते हैं? आपके नंद डायनेस्टी वाले। और सबसे ज़्यादा एम्पायर किसने बनाया था? अशोक ने, है ना, मौर्य वालों ने। तो हर्यंक से शुरुआत हुई, लेकिन ये जो है फर्स्ट एम्पायर बिल्डर कौन है आपके? नंद हैं। क्योंकि इनका मैप देख लीजिए काफ़ी ज़्यादा जो है बड़ा है, उड़ीसा थोड़ा साउथ वगैरह में भी पहुंच गया, बंगाल पूरा हो गया, इसलिए ये लोग फर्स्ट एम्पायर बिल्डर्स बोले जाते हैं मगध के। तो ये चौथे नंबर के मगध के रूलर हो गए, है ना।
ये क्या होता है कि 362 बीसी के अराउंड महापद्म नंद जो है, एक ब्राह्मण या कहें कि ब्राह्मण और शूद्र से मिक्स जो हैं ये, वो शिशुनाग किंग का जो लास्ट किंग था उसको ये किल कर देते हैं, धोखे से मार देते हैं और उस पर ये मगध पे कब्जा कर लेते हैं। अब नंद क्या है कि ब्राह्मण है तो इनकी क्षत्रियों से बहुत लड़ाई होगी, साथ ही साथ ये तरह तरह के अश्वमेध, राजसूय, वाजपेयी यज्ञ भी कराने लगेंगे क्योंकि उनको प्रूव करना है कि ये भी क्षत्रिय की तरह हैं। लेकिन एक चीज़ है, नंद के टाइम पे एम्पायर जो है बहुत ज़्यादा एक्सपेंड होता है, वेल्थ जो होती है पूरे एम्पायर की बहुत बढ़ती है, बहुत सारे यज्ञ वगैरह भी होते हैं और पार जो है नंद का बहुत दूर तक माना जाने लगता है, लोग इनसे डरने लगते हैं। महापद्म नंद जो था उसके आठ बेटे थे और उनको मिल के हम लोग क्या बोलते थे, देखिए नव जो भी है नवनंदाज बोल रहे हैं ना, नाइन नंदाज। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ एट सन्स, लेकिन and they were together known as nine, मतलब कि एक महापद्म नंद को जोड़ लीजिए, आठ बच्चों को जोड़ लिए तो टोटल जो है ये क्या बने, नौ नंदाज बने। महापद्म नंद के आठ बेटे और वो नौ नंदाज या नाइन नंदाज है ना। इन्होंने अपनी एम्पायर बढ़ाने के दौरान, एम्पायर बिल्डिंग के दौरान कई सारे क्षत्रिय क्लैन को तो एकदम एक्सटर्मिनेट कर दिया, क्षत्रिय रूलर्स कई किंगडम को इन्होंने सब्जुगेट कर दिया और उनकी थोड़ी बहुत जो ऑटोनॉमी अथॉरिटी वगैरह थी उनको उन्होंने कम करके पूरा सेंट्रलाइज स्टेट बना दिया, है ना। अगर आप यहाँ पे इंस्क्रिप्शन एक पढ़ेंगे, हाथी गुम्फा की इंस्क्रिप्शन। हाथी गुम्फा मतलब गुफा, गुम्फा तो गुफा होता है, हाथी हाथी हुआ, एलिफेंट केव। ये कहाँ पे है? भुवनेश्वर के पास उदयगिरी है पहाड़ियाँ, वहाँ पे हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन है। ये हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन किसका है पहले वो जान लीजिए, फिर पढ़ेंगे उसमें कंटेंट क्या है। पहले मैप देखिए, यहाँ पे भुवनेश्वर के पास उदयगिरी हिल्स में हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन। ये इंस्क्रिप्शन कब बनाई गई? ये इंस्क्रिप्शन देखिए सेकेंड सेंचुरी बीसी से लेकर फर्स्ट सेंचुरी एडी के बीच में लिखी गई हैं। ऐसी दिखती हैं उदयगिरी हिल्स भुवनेश्वर। देखिए इसको कोई महापद्म नंद या अशोक ने नहीं लिखवाया था। हाथी गुम्फा की जो इंस्क्रिप्शन है वो देखिए कलिंग का राजा था, राजा का नाम था खारावेल। ये जो कलिंग का राजा था खारावेल, ये बहुत आता है पीसीएस में, यूपीएससी में, ठीक है, भूलिएगा मत। कलिंग का राजा खारवेल था, उसने इसको इंस्क्राइब किया था हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन को। इसमें 17 लाइंस हैं और ये प्राकृत में लिखी हुई हैं और जो है स्क्रिप्ट है वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट है। इसको खासियत क्या है इसकी, जब फाइन आर्ट ऑफ ncert की पढ़ोगे तो बहुत इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है कि इसके बिल्कुल सामने अशोक के रॉक एडिक्ट्स हैं। जो रॉक एडिक्ट्स हैं अशोक के, उसको बोलते हैं अशोक के rock edicts at Dhauli. Dhauli दोनों के बीच में बस सिक्स माइल का डिस्टेंस है। तो अशोक का इंस्क्रिप्शन जो धौली का इंस्क्रिप्शन है वो हाथी गुम्फा का इंस्क्रिप्शन जो कि इंस्क्रिप्शन जो कि खारवेला किंग कलिंग डायनेस्टी का था उसके बिल्कुल सामने था। अब आपको पता ही होगा कलिंग वार हुआ था, वहाँ पे अशोक जो है काफ़ी लोगों को उन्होंने मारा था, उसी के बाद जो है उनको लगा था कि नहीं वायलेंस वगैरह नहीं करना चाहिए, तो बाद में वहाँ पे जाके वो इंस्क्रिप्शन करवाते हैं, वो जो अशोक का धौली वाला इंस्क्रिप्शन है कि उसी की याद में कि भाई यहाँ पे वार हुआ था कलिंग में, तो इसीलिए दोनों चीज़ें जो है सामने सामने पड़ती हैं। लेकिन इस चैप्टर में आपका रेलिवेंस क्या है इस बात से? इस चैप्टर में आपका ये रेलिवेंस है कि ये जो हाथी गुम्फा का इंस्क्रिप्शन है, एलिफेंट केव का इंस्क्रिप्शन है उदयगिरी में, भुवनेश्वर के पास, उड़ीसा में, इस पे एक चीज़ मेंशन की हुई है कि यहाँ पे किंग नंद ने, है ना, 300 ईयर्स अर्लियर, 300 साल पहले, मैंने उसकी आपको बताई खारवेल किंग की, वो तो आपको ऑलमोस्ट एडी में आ जाता है, लेकिन ये डायनेस्टी तो आपकी महापद्मनंद की काफ़ी पहले चल रही थी, 300 साल पहले वहाँ पे एक्विडक्ट मतलब पानी का जो है नाला वगैरह बनाया था किसने, महापद्मनंद ने। तो उसका देखिए आपका इफेक्ट जो है उड़ीसा तक था, आपको मैंने मैप भी दिखाया था कि उड़ीसा तक इसका राज जो पहुंचा हुआ था। तो इससे ये पता चलता है कि महापद्मनंद की जो एम्पायर थी वो कितने बड़े ज्योग्राफिकल एक्सटेंट में थी। ऑल्सो देखिए, though the Nandas were able administrators and had strengthened the Magadhan empire, people के बीच उनकी पॉपुलैरिटी नहीं थी, बहुत ज़्यादा ब्रूटल लोग थे। अब ये देखिए एक सेंट्रलाइज स्टेट की बात हो रही है ना, जब भी सेंट्रलाइज स्टेट बनेगा तो एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रेमवर्क बनेगा, गवर्नेंस बनेगी, क्योंकि बहुत वास्ट टेरिटरी है, तो इसके लिए ब्यूरोक्रेसी का डेवलपमेंट हुआ इसी टाइम पे। रिसोर्सेज लेने थे, मनी लेनी थी, तो इसके लिए जो है मनी के मैनेजमेंट के लिए लोग बनाए गए, एडमिनिस्ट्रेशन आर्मी बनाई गई, है ना। रिवेन्यू लेना पड़ेगा, ज़मीन वगैरह से टैक्सेशन लेने पड़ेंगे, उसको फंड को देखना पड़ेगा, तो इसके लिए कई जो है अध्यक्ष नियुक्त किए गए। और इस टाइम के जो पॉलिटिकल फॉर्मेशन थे, एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर बने, वो काफ़ी विलेज से डिफरेंट थे, रूरल एरिया से डिफरेंट थे। और उसके लिए एक लार्ज स्टैंडिंग आर्मी रिक्वायर्ड होती थी कि इतने बड़े एक्सपेंडिंग पूरे एम्पायर को संभाले। तो टैक्सेशन, मिनिस्टर, स्टेट, ब्यूरोक्रेसी, सब चीज़ों का इस टाइम पे डेवलपमेंट हुआ। मैं सोच रहा था इस लेक्चर में आपको इसके 5 पेजेस कराऊँ, तो उसमें मतलब ये था कि पर्शियन और मैसेडोनियन इन्वेजन भी मैं इसी लेक्चर में कंप्लीट करता, लेकिन लेक्चर ऑलरेडी 1.5 घंटे का हो चुका है। तो मेरा मन है कि पर्शियन और मैसेडोनियन इन्वेजन को मैं अगले लेक्चर से शुरुआत करूं, क्योंकि ये भी जो टॉपिक है इसमें मुझे बहुत डिटेलिंग करनी है, तो वहाँ से जो हम आगे लेक्चर में शुरुआत करेंगे। तो चलिए इस लेक्चर को यहीं रोकते हैं, काफ़ी बड़ा लेक्चर है। आप अपना ध्यान रखें, पढ़ाई करें। अगर आपको लेक्चर पसंद आ तो वीडियो को लाइक कर दें और बाकी शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपना ध्यान रखें। Tata, bye bye.